थियोलॉजी स्कूलों की स्थापना यीशु मसीह के साफ सुसमाचार को प्रचार करने वाले लोगों को तैयार करने के लिए की गई। उन्हें बाइबल के सत्य सिखाने और परमेश्वर पर अटूट विश्वास बनाने के लिए डिजाइन किया गया था। मगर जैसे समय बीतता गया, थियोलॉजिकल संस्थाओं ने मनुष्य के विचारों को परमेश्वर के वचन के ऊपर रखा। अब समय है कठोर और सिद्धांतों पर आधारित थियोलॉजिकल पाठ्यक्रम के परे देखकर बाइबल के सच्चे अध्ययन की ओर लौटे, जो हमारे मन में विश्वास उभार कर हमारी आत्माओं को दृढ़ कर सकता है। गहरे व्याख्यान, दिलचस्प छात्र संचालित प्रोजेक्ट्स और छात्रों और अध्यापकों के साथ मन की संगति के द्वारा गुड न्यूज थियोलॉजी स्कूल वास्तविक, लचीला और किफायती वचन का सुव्यवस्थित अध्ययन प्रदान करता है। गुड न्यूज थियोलॉजी स्कूल एक ऐसी जगह है जहां भविष्य के सुसमाचार के प्रचारक पाप और निराशा में अटके हुए लोगों को यीशु मसीह की ज्योति का प्रचार करना सीखते हैं। आज ही रजिस्टर करें और जहां कहीं भी क्यों ना हो मसीह के मिशनरी बने।
वो तुझे जानता है। कर मसीह पर भरोसा, वो तुझे जानता है। दुनिया की ताकत का सुन प्यारे भरोसा ना कर। दुनिया की ताकत का सुन प्यारे भरोसा ना कर। झूठा प्यारा झूठा जग सारा, किसी पर भरोसा न कर। झूठा प्यारा झूठा जग सारा, किसी पर भरोसा न कर। कच्चे धागे का ये बंधन टूट जाता है, छोड़ दे, छोड़ दे अपने आप का भरोसा। छोड़ दे, छोड़ दे अपने आप का भरोसा। कर मसीह पर भरोसा, वो तुझे जानता है। कर मसीह पर भरोसा, वो तुझे जानता है।
सबको नमस्ते। तो हम फिर से मत्ती की पुस्तक के पाँच अध्याय की ओर जाएँगे। तो आइए सभी लोग मत्ती के पाँच अध्याय को एक बार हम खोलेंगे। मत्ती पाँच अध्याय और उसका नौ वचन हम सीधे रीति से देखेंगे। मत्ती उसका पाँच अध्याय नौ वचन लिखा है, धन्य हैं वो जो मेल कराने वाले हैं, क्योंकि वो परमेश्वर के पुत्र कहलाएँगे। तो कल मैंने आपको इसके बारे में अधिकाई से कहा था कि धन्य हैं वो जो मेल कराने वाले हैं, क्योंकि वो परमेश्वर के पुत्र कहलाएँगे। तो सटीकता से आ, मेल कराने वाले, मेल कराने वाले। तो कल मैंने आपसे कहा कि कैसे परमेश्वर के वचन यीशु मसीह मेरी ज़िंदगी में आने के बाद कैसे मेरा मेल मिलाप परमेश्वर के साथ हुआ, और जब मेरा मेल मिलाप परमेश्वर के साथ हुआ उस समय से लेकर के मैं लोगों को परमेश्वर की बातें बोलने लग गया। हालाँकि मुझे किसी ने नहीं कहा तुम जाओ और परमेश्वर का वचन प्रचार करो, हालाँकि मुझे किसी ने नहीं कहा तुम जाओ और परमेश्वर की बातें लोगों को कहो। तो उस समय से लेकर के मैं क्या करने लगा, हालाँकि मुझे किसी ने नहीं कहा क्या करना है क्या नहीं करना है, क्योंकि मेरा मन और परमेश्वर का मन एक हो चुका था। और हालाँकि मैं बाइबल में से कुछ नहीं जानता था, सिर्फ एक वचन जानता था। वो क्या जानता था? ये यूहन्ना 3:16 को मैं जानता था। इस वचन के द्वारा मैं परमेश्वर के मन से मिला और मुझे परमेश्वर के बारे में पता चला जो जगत से प्रेम रखता है। तो उससे पहले मैं परमेश्वर के बारे में नहीं जानता था जिसने जगत से प्रेम रखा, लेकिन इस वचन के द्वारा मैंने उस परमेश्वर को जाना जो परमेश्वर आकाश और पृथ्वी का सृष्टि करता है और जिसने जगत में सारे मानव जात से प्रेम किया और उसने वो मानव के लिए अपना इकलौता बेटा दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नष्ट ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। तो उस समय से लेकर के ये वचन के साथ जब मेरा मन क-, जुड़ गया, ये वचन के साथ मेरा मन जुड़ने के बाद मैंने दिन भर जहाँ भी गया उस समय से जो इसको भी मिला मैं वो, वो इंसान के हाथ पकड़ता और उस इंसान से कहता, हेलो, परमेश्वर तुमसे प्यार करता है, परमेश्वर ने तुम्हारे लिए अपना इकलौता बेटा यीशु को बलिदान किया है, अगर उस यीशु पर विश्वास करोगे तो तुम्हें अनंत जीवन मिलेगा, तुम नष्ट नहीं होगे। हालाँकि मैं यहाँ तक जानता था, लेकिन इसके आगे नहीं जानता था कि यीशु पर विश्वास करके अनंत जीवन मिलना मतलब क्या है, कैसे यीशु पर विश्वास करके अनंत जीवन मिलता है। तो असलियत में ये बात करता है कैसे यीशु हमारे पाप को अपने ऊपर लेके, कैसे यीशु हमारे लिए क्रूस पर मर के, क्रूस पर से बहाए हुए लहू से हमारे पाप धो दिए गए, यीशु के बलिदान के द्वारा हमारे पाप क्षमा हो गए, परमेश्वर ने हमारे लिए अपना इकलौता बेटा दे दिया। मतलब किस लिए दिया? ताकि हमारे पाप के लिए वो बेटा क्रूस पर मरे और उसके क्रूस की मृत्यु के द्वारा हमारे पाप क्षमा हो जाएँ और हम लोग धर्मी और पवित्र बन जाएँ। इसलिए परमेश्वर ने अपना इकलौता बेटा हमारे लिए दे दिया ताकि उस बेटे पर विश्वास के द्वारा हम स्वर्ग जा सके, अनंत जीवन प्राप्त कर सके। लेकिन मेरे जीवन में समस्या क्या हुई, उस समय में पूरा दिन मैं लोगों को हाथ पकड़ता, जो भी मुझे मिलते मैं उनको पकड़ता और उनसे कहता, हेलो, परमेश्वर तुमसे प्यार करता है, परमेश्वर ने अपना इकलौता बेटा यीशु तुम्हारे लिए बलिदान किया है, जो कोई उस पर विश्वास करेगा वो नाश ना होगा, अनंत जीवन पाएगा। मैं परमेश्वर के बारे में इतना ही जानता था, परमेश्वर के मन के बारे में इतना ही जानता था। तो जो भी मुझे मिलते मैं हर एक इंसान को यही बोलता। तो उस समय से लोगों ने मुझे नाम देना शुरू किया कि हाँ ये क्रिश्चियन बन गया, या किसी ने कहा कि ये पादरी बन गया, किसी ने कहा कि इसने धर्म परिवर्तन कर लिया। ऐसे कई ऐसे अ-, अनगिनत बातें मेरे सुनने में आती थी, लेकिन ऐसी चीज़ें मेरे मन को प्रभावित नहीं करती थी। क्यों? क्योंकि मेरे मन में ये जो परमेश्वर का प्यार बहुत बड़ा था, कि परमेश्वर सच में जो मुझसे प्यार करता है और उसने अपना इकलौता बेटा जो मेरे लिए बलिदान किया है, तो मैं लोगों को बताने लगा ये परमेश्वर वो आकाश और पृथ्वी के सृष्टिकर्ता परमेश्वर की बातें हैं, ये किसी धर्म या जाति की बात नहीं है। मैं किसी धर्म का प्रचारक नहीं हूं और न ही मैं किसी जात का प्रचार कर रहा हूं। मैं तो आकाश और पृथ्वी के सृजनहार परमेश्वर जो हाँ जगत से प्रेम करता है और उस सृजनहार परमेश्वर का बेटा यीशु जो मानव जात के लिए क्रूस पर बलिदान हुआ है ताकि मानव जात को उनके पापों की क्षमा हो जाए, उस यीशु पर विश्वास करना मतलब धर्म को परिवर्तन करना या धर्म को पीछे चलना, इस प्रकार का कंसेप्ट नहीं है। ऐसी बातें मैं बोलते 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 घूमता था। तो उस दौरान एक दिन मेरे दोस्त की माँ ने मेरे हाथ में बाइबल दे दिया और उस समय में, वो दिन, वही दिन रात के समय में, रात के समय में जब मेरे दोस्त की माँ को पता चला कि आ, आ, ये विजय ऐसे ऐसे आ, परमेश्वर का वचन जान गया, यूहन्ना तीन सोलह, और उसके द्वारा वो ऐसी बातें कर रहा है, लोगों को बता रहा है, उन्होंने जब सुना तो उन्होंने मेरे हाथ में बाइबल दे दिया और उन्होंने मुझे क्या कहा, अगर तुम परमेश्वर को ठीक रीति से जानना चाहते हो तो तुम्हें ये बाइबल जानने की ज़रूरत है। तो बाइबल इतनी बड़ी पुस्तक थी, वो होम स्टडी की बाइबल थी, तो वो इतनी बड़ी बाइबल उन्होंने मेरे हाथ में दे दी, इतना बहुत वजनदार था। मैं बहुत धन्यवादित हूँ उस परिवार का, मेरा दोस्त जिसके घर में मुझे यूहन्ना तीन सोलह वचन मिला, मेरे दोस्त की माँ जिसने मेरे हाथ में बाइबल दे दी, और मेरे दोस्त की माँ ने मुझे क्या बोला कि विजय, अगर तू सच्चे में परमेश्वर को जानना चाहता है तो तुझे बाइबल जानने की जरूरत पड़ेगी। ये चीज मेरे मन में जैसे कि प्रवेश कर गया। तो मेरे मन में जब यूहन्ना तीन सोलह वचन ने प्रवेश किया, उस समय से मुझे परमेश्वर के लोगों की बातें सुनाई देने लगी और लोगों की बातें मैं सुनने लगा। असलियत में मैं बहुत ही घमंडी और कठोर मन वाला व्यक्ति हूँ, तो मैंने कभी अपने माता-पिता की भी बात नहीं सुनी, मैंने बहुत बुरा जीवन जिया। लेकिन जब से यीशु मसीह मेरे मन में आया, मैंने मेरे दोस्त की माँ की बात सुनने लगी। तब तक मैं शराब में, जुआ में, नशे में, ड्रग्स में, ऐसे कई चीजों में गिरा हुआ था। लेकिन परमेश्वर को अपने मन में मिलने के बाद, परमेश्वर की शांति मेरे मन में आने के बाद, मुझे शांति प्राप्त करने के लिए और शराब पीने की जरूरत नहीं पड़ी, मुझे शांति पाने के लिए और ड्रग्स करने की जरूरत नहीं पड़ी, मुझे सुकून मिलने के लिए मैंने इस संसार में कुछ भी नहीं किया। क्यों? क्योंकि मेरा मन स्वर्ग की खुशी से भर गया था, मेरा मन स्वर्गीय शांति से भर गया था, मेरा मन स्वर्गीय आनंद से भर गया था, मेरा मन स्वर्गीय प्रेम से भर गया था और मेरे मन में मैं संतुष्ट था। तो वो दिन से मैंने कभी शराब नहीं पी, मैंने कभी जुआ नहीं खेला, मैंने कभी ड्रग्स नहीं किया। मैं स्व-, नेचुरली स्वतंत्र हो गया। ऐसा नहीं कि किसी ने मुझे बोला अभी तू यीशु पे विश्वास करता है तो तू शराब नहीं पी सकता, या तू जुआ नहीं खेल सकता, या सिगरेट नहीं पी सकता। ऐसी बातें मुझे किसी ने सिखाई और मैंने किया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्योंकि जिस खुशी और शांति के लिए मैं शराब पीता था, जो खुशी और शांति के लिए मैं ड्रग्स किया करता था, जिस डर से बचने के लिए मैं अलग-अलग प्रकार के अफीम के, अ, इस्तेमाल करता था, वो सारा डर ही गायब हो गया। मेरे मन में परमेश्वर के प्रेम से मेरा मन तृप्त हो गया, स्वतंत्र हो गया, मैं धन्यवादित था। तो मैंने कभी अंधकार की बातें छोड़ने की कोशिश नहीं की। जैसे उजियाला आने के बाद अंधेरा अपने आप से चला जाता है, ऐसा नहीं है कि आ, आ, अंधेरे को कोई लड़के अंधेरे को जीत सकता है, ऐसा नहीं है। लेकिन अंधेरे में जब उजाला आ जाता है, जैसे कि हम भी जब सूर्य, सुबह सूर्य उदय होता है, सूर्य उदय होता है तो ये पृथ्वी का अंधेरा सब हट जाता है ना, ऑटोमेटिक सब कुछ उजाला हो जाता है। वैसे ही जिसके मन में ईश्वर के वचन आते हैं, बाइबल में यीशु मसीह ने कहा मैं जगत की ज्योति हूं, मैं जगत की ज्योति हूं। वो जगत की ज्योति मतलब मनुष्य के हृदय की जगत की ज्योति है। तो जब यीशु मसीह मनुष्य के मन में आता है तो वो प्रकाशमान हो जाता है, वो इंसान, वो इंसान ज्योतिमय हो जाता है, वो इंसान ज्योति में चला जाता है, उसके अंदर ज्योति आती है। तो उस समय से लेकर के वो अंधकार से स्वतंत्र हो जाता है और उस समय से वो ज्योति में जीने वाला बन जाता है, उस समय से वो ज्योति में चलने वाला बन जाता है। ऐसा नहीं है कि इंसान बदलने का कोशिश करके बदलता है, ऐसा नहीं है कि ये पृथ्वी अंधेरे को हटाने का कोशिश करके ये पृथ्वी अंधेरे को हटा सकती है, ऐसा नहीं है। सूर्य उदय हो जाने से अंधेरा ऑटोमेटिक गायब हो जाता है और हम कहते हैं देख उजाला हो गया, उठो उजाला हो गया, हम ऐसा बोलते हैं ना। वैसे ही परमेश्वर का वचन जो मनुष्य की ज्योति है, यूहन्ना की पुस्तक को अगर आप देखोगे तो थोड़ा सा मैं आपको बताऊंगा। यूहन्ना पुस्तक उसके पहले अध्याय में अगर आप देखोगे तो उसमें लिखा है, यूहन्ना पुस्तक उसके पहले अध्याय के पहले वचन में लिखा है, आदि में वचन था, वचन परमेश्वर के साथ था और वचन परमेश्वर था। तो आदि में वचन था और वचन परमेश्वर के साथ था, वचन परमेश्वर था, यही आदि में परमेश्वर के साथ था। सब कुछ उसी के द्वारा उत्पन्न हुआ। मतलब सब कुछ किसके द्वारा उत्पन्न हुआ? परमेश्वर के वचन के द्वारा उत्पन्न हुआ। जो कुछ उत्पन्न हुआ है उसमें से कोई भी वस्तु बिना उसके बिना उत्पन्न नहीं हुई। तो कभी-कभी ज्ञानी लोग ऐसा बोलते हैं कि कहीं से कुछ टकराया और जाकर के पृथ्वी बन गया, ऐसे लोग ज्ञानी हैं, वो अत्यधिक ज्ञानी हैं, मैं उनके बारे में बोल नहीं सकता क्योंकि वो बहुत ज्ञानी हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, उनके ज्ञान का कोई तुलना नहीं हो सकता। लेकिन परमेश्वर का वचन कहता है कि परमेश्वर के वचन ने, परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। तो ये बात को अगर आप देखेंगे बाइबल में उत्पत्ति की पुस्तक में भी लिखी हुई है, परमेश्वर ने आदि में आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की, ऐसे लिखा है। परमेश्वर ने सृष्टि की है। कैसे सृष्टि की? लिखा है परमेश्वर ने अपने वचन के द्वारा आकाश और पृथ्वी को सृष्टि किया है। परमेश्वर के वचन में वो शक्ति है। परमेश्वर ने आदि में आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। तो परमेश्वर का वचन जो ज्योति है, जब ज्योति इंसान के जीवन में आता है, इसलिए यूहन्ना के पहले अध्याय चार वचन में लिखा है कि उसमें जीवन था। किसमें जीवन था? परमेश्वर के वचन में जीवन था। वो यूहन्ना तीन सोलह में जीवन था। वो वो मनुष्य की ज्योति थी, वो ज्योति मेरे अंदर प्रवेश हो गई। परमेश्वर का वचन जो मनुष्य का जीवन है और जो मनुष्य का ज्योति है, वो परमेश्वर का वचन जब मेरे हृदय में प्रवेश हुआ, उस समय से मैं परमेश्वर को जानने वाला बन गया, मेरे सृष्टिकर्ता को मैं जान गया, मुझमें से अंधेरा हट गया, मेरे अंदर से शांति और खुशी का जीवन शुरू होने लगा। मेरा मन परमेश्वर के साथ जुड़ जाने के कारण मैंने स्वर्ग की खुशी और शांति को पाया और मैं बहुत धन्यवादित था वो दिन, पूरा दिन, पूरा दिन बहुत धन्यवादित था। मैंने, मुझे लगता वो दिन मैंने कम से कम 400-500 लोगों को हाथ पकड़ पकड़ के उनको कह रहा था, परमेश्वर है, वो तुमसे प्यार करता है, उसने तुम्हारे लिए अपना इकलौता बेटा कुर्बान कर दिया, अगर उस यीशु पर विश्वास करोगे तो तुम नाश नहीं होगे, तुम अनंत जीवन पाओगे। ऐसी बातें मैं बोल रहा था। लेकिन उस दिन शाम को अराउंड 11 बजे के टाइम में रात को मैं मेरे वो एरिया में गया, जो एरिया का नाम साठेवाड़ी बोल के है, वो एरिया में जब मैं गया तो मेरे दोस्त की माँ ने मेरे हाथ में बाइबल दे दी। और मेरे दोस्त की माँ ने मुझे क्या कहा, विजय अगर तुम परमेश्वर को सच में जानना चाहते हो तो तुम्हें बाइबल जानना होगा। तो तब तक मुझे बाइबल के बारे में और कुछ मालूम नहीं था, और मुझे ये भी नहीं मालूम था कि वो यूहन्ना 3:16 जो पेपर मैंने पढ़ा था, जिस पेपर में परमेश्वर के वचन लिखे हुए मुझे मिले थे, वो पेपर के लिखा हुआ वचन ये बाइबल का वचन है, ऐसा वो बाइबल कंटेन करता है उस वचन को, मुझे वो भी माल-, बात मालूम नहीं थी। लेकिन जब मेरे हाथ में बाइबल आया तो मेरे दोस्त की माँ ने मुझे ये बोलते हुए बाइबल दिया, तुम अगर परमेश्वर को जानना चाहते हैं, तुम अगर ईश्वर को ठीक रीति से जानना चाहते हो तो तुमने बाइबल जानने की जरूरत है। तो बाइबल नहीं जानना मतलब हम वो सच्चे परमेश्वर को नहीं जानना है। तो अगर हम बाइबल को जानते हैं तभी बाइबल के परमेश्वर को हम सही रीति से जान सकते हैं, जिस परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। तो उस समय में मेरे हाथ में जब बाइबल आया, उस समय तक मुझे बाइबल के बारे में मालूम नहीं था। लेकिन जब मैंने बाइबल का पहला पन्ना खोला, पहले पन्ने में, पहले अध्याय में, पहले वचन में ये लिखा हुआ था। वो क्या लिखा हुआ था? आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। तो जब मैंने इस वचन को देखा, जैसे कि मेरे अंदर से कोई दुनिया ऐसा कूद रहा है, मैं, मैं जो भीतरी में मनुष्य हूं, जो इस शरीर के अंदर में जो रहता हूं, वो भीतरी अनु-, मनुष्य वो नाच रहा था, वो भीतरी मनुष्य खुद ही मार रहा था। आ, मुझे सृष्टि करने वाले परमेश्वर का पुस्तक मिल गया। मुझे ऐसे लग रहा था जैसे मेरे बचपन का जो सवाल था वो आज उम्र के 25 साल में आके पूरा हो गया। तो उम्र के 25 साल में आकर के मेरे, मेरे जो सवाल था, सृष्टिकर्ता कहाँ है, सृष्टिकर्ता से कैसे मिलना, सृष्टिकर्ता से कैसे हम बातें कर सकते हैं, सृष्टिकर्ता से कैसे हम सुन सकते हैं, ऐसे बहुत सारे चीजें जो मेरे मन में सवाल थे, वो एक ही इस वचन के द्वारा, उत्पत्ति उसका पहला अध्याय पहला वचन जब मैंने पढ़ा तो वहां पे लिखा था, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। मैं पूरी रीति से चौंक गया। हाँ, ये आदि में आकाश और पृथ्वी को बनाने वाले परमेश्वर का पुस्तक है।
वाह, उस समय से बाइबल के प्रति मेरा मन खुल गया। मेरा मन किसके लिए खुला पता है आपको? वो परमेश्वर जिसने आकाश और पृथ्वी को बनाया, उस परमेश्वर के प्रति मेरा मन खुल गया। तो याद रखिए, अगर आप सच्ची में परमेश्वर की सच्चाई को जानना चाहते हैं तो आपका मन परमेश्वर के प्रति खुलने की जरूरत है। आपका मन परमेश्वर के वचन के प्रति खुलने की जरूरत है। आपका मन परमेश्वर के बेटे यीशु के प्रति खुलने की जरूरत है। आपका मन बाइबल के प्रति खुलने की जरूरत है। तब जाकर के आप ये बातों को जान सकते हो जो बातें परमेश्वर चाहता है कि आप क्या करो, उसको जानो। तो उस समय में मैंने जब ये वचन को पढ़ा कि आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की, जैसे कि मैंने मेरी जिंदगी में जीत हासिल कर ली, मेरा डिग्री पूरा हो गया, मेरा खोज खत्म हो गया, मैं इतना उत्साहित हुआ, वाह, मुझे आकाश और पृथ्वी के सृष्टिकर्ता का पुस्तक मिल गया। तो मैंने कभी भी बाइबल को किसी धर्म का पुस्तक बोल के नहीं पढ़ा। मैंने बाइबल को जब शुरू में मेरे हाथ में बाइबल आया, इसलिए मेरे मन में दो मत नहीं थे, मेरे पास अलग-अलग विचारधारणाएँ नहीं थी, क्योंकि मैं जिस सृष्टिकर्ता को मिल रहा, मिलना चाहता था, जिस सृष्टिकर्ता की बातें बचपन से किया करता था, जिस सृष्टिकर्ता को आसमान की ओर देख के रोता चिल्लाता, उसको बुरी बातें भी बोलता, तू नहीं है भी बोलता, तू होता तो हाँ, तू अपने आप को प्रकट करता, ऐसी जो बहुत सारी जो शिकायत की बातें थे वो सब कुछ खत्म हो चुकी थी। और मेरे मन में एक नया उजाला आया था, मेरा मन में प्रकाश आ चुका था। मेरे मन में जब वो उजाला जो यीशु मसीह आया, उस समय के बाद जब ये बाइबल मेरे हाथ में आई, आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की। तो जब आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की सृष्टि की, इस पुस्त-, इस वचन को देखने के बाद मेरा मन बाइबल के प्रति खुल गया। उस समय से मैंने बाइबल को पढ़ना शुरू किया। तो मुझे लगता है उन दिनों में मैंने बाइबल को छह दिन में खत्म किया था। एक दिन में कम से कम दस घंटा बारह घंटा मैं बाइबल पढ़ता था। तो एक दिन में दस घंटा बारह घंटा बाइबल पढ़ के मैंने छह दिन के अंदर वो बाइबल को पूरा खत्म किया। बाइबल पढ़ने के बाद मेरे जितने सवाल थे सब के सब सवाल गायब हो गए। बाइबल पढ़कर मेरे अंदर जो अनगिनत सवाल थे, मैं कौन हूं, मैं कहां से आया, मैं पाप क्यों करता हूं, या वगैरह वगैरह वगैरह, बहुत सारे सवाल थे। ये सारे सवाल जैसे कि बाइबल तो मेरे सवाल का जवाब का पुस्तक है, क्योंकि ये बाइबल सृष्टिकर्ता परमेश्वर का पुस्तक है। तो उस समय मैं उस वचन के द्वारा एक एक करके परमेश्वर ने मेरे मन में से सारे वो सवालों के जवाब दे दिए। और मेरे मन में सारे सवालों के जवाब खत्म होने के बाद मैं बाइबल पढ़ने लगा। एक बार बाइबल पढ़ा, दो बार बाइबल पढ़ा, पांच बार बाइबल पढ़ा, दस बार बाइबल पढ़ा, बीस बार बाइबल पढ़ा। तो बीस बार बाइबल पढ़ने के बाद मेरे मन में कई और सवाल उत्पन्न होने लगे। तो वो सवाल किस प्रकार के थे?
ये अब्राहम की कहानी मैं क्यों पढ़ रहा हूँ, ये इसहाक की कहानी मैं क्यों पढ़ रहा हूँ, ये याकूब की कहानी मैं क्यों पढ़ रहा हूँ, ये आदम और हवा की कहानी मैं क्यों पढ़ रहा हूँ, कैन और हबील की कहानी मैं क्यों पढ़ रहा हूँ। ऐसे मैं बाइबल में रोल को देखने लग गया। नोहा की कहानी है, उसके बाद आ, बड़ी कहानी अब्राहम की है, ईसा ईसा की है, याकूब की है, उसके बाद यूसुफ की है, फिर उसके बाद मूसा की है, फिर यहोशू की है। ऐसे कई ऐसे कहानियों को अगर आप आगे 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 पढ़ते जाओगे तो लेवी व्यवस्था पुस्तक आता है, निर्गमन पुस्तक आता है, उसमें इज़राइल लोगों का इतिहास है। लेवी व्यवस्था आता है तो इज़राइल लोगों को परमेश्वर ने परमेश्वर की विधि समझाई है कि कैसे परमेश्वर के द्वारा पापों की क्षमा पानी है, वो विधियाँ सब उसमें लिखी हुई है। ऐसे फिर उसके आगे आगे अगर हम जानते हैं बहुत सारे पुस्तक है, गिनती है, उसके बाद फिर व्यवस्था विवरण है, फिर उसके बाद ऐसा एक एक करके जब हम किताबों को देखते हैं, न्यायियों, रूत, ऐसे continue first Samuel, second Samuel, first king, second king, पहला इतिहास, दूसरा इतिहास, ऐसे जब हम बाइबल को देखते जाएँगे तो 20 बार पढ़ने के बाद बाइबल के प्रति मेरे मन में और सवाल भी उत्पन्न होने लगे, बाइबल एक्चुअली क्या बोलना चाहता है। लेकिन उस दौरान क्या हुआ, मैंने ये बात को जानना, मैं रियली बाइबल जानना चाहता था। तो मैं बाइबल जानना चाहता था, तो मैं ऐसे कोई इंसान का इंतजार कर रहा था जो मुझे सच में बाइबल में लिखे हुए परमेश्वर के वचन मुझे सिखा दे। तो उन दिनों में क्योंकि मेरे पास कोई ऐसा इंसान नहीं था जो ये बाइबल के बारे में मुझे शिक्षा दे। असलियत में बाइबल की शिक्षा हमने उस आदमी से पानी होती है जो आदमी खुद नए सिरे से जन्म पाया हो, जो इंसान खुद धर्मी और पवित्र हुआ हो और जिसके अंदर पवित्र आत्मा है, उसी आदमी से अगर हम बाइबल की शिक्षा पाएँगे तो ठीक ठीक पा सकते हैं, अगर नहीं तो हम गलत भी जा सकते हैं। मैं कैसे गलत गया, मैं ये बोलना चाहता हूं। तो उस समय में क्या होने लगा, उस समय में मैं जब बाइबल को पढ़ रहा था लेकिन समझ नहीं रहा था, तो मेरा मन कहाँ गया, हाँ बाइबल से संबंधित किताबें कहाँ मिलती है। तो मैं बाइबल को समझने के लिए बाइबल से संबंधित किताबें ढूँढने लगा। तो उस समय मैं, मुझे मुंबई में ओ एम बुक शॉप मिला, फिर उसके बाद बाइबल सोसाइटी मिले, ऐसे सोसाइटी मुझे मिले, बुक शॉप मिले जहाँ पे बाइबल से संबंधित किताबें थे। तो वहां जाकर के सारे जितने भी हिंदी भाषी किताबें होते थे, हिंदी में लिखे हुए किताबें, सभी किताबों को मैं खरीद लेता और ला करके अपने घर में किताबों का डेरा लगाता। तो उन किताबों को जब मैं पढ़ता, सच में उन किताबों को पढ़ के मेरे मन में भी बहुत ऐसे लालसाएं आती, हाँ ये किताब को लिखने वाले की तरह मैं भी बन सकता। जैसे कि कोई किताबें हुआ करती थी जिसमें पवित्र आत्मा के वरदानों के बारे में लिखा होता था, कि किसी किताबें होती थी तो कैसे पवित्र आत्मा अग्नि की तरह काम करता है उसके बारे में अलग अलग लेखक लोग लिखे रहते थे, कुछ लोग कैसा, कुछ लोग कैसे, बहुत सारी ऐसी किताबें होती थी। तो इन किताबों को लाके जब मैं पढ़ने लगा, मेरा मन, मेरी आत्मा जो है और प्यासा होने लगा, और प्यासा होने लगा, और मैं और उलझन में गिरने लगा। मेरे को सटीकता से समझ में नहीं आ रहा था मेरे आत्मिक जीवन में समस्या क्या हो रहा है। तो उस दौरान जो है कुछ मसीह लोग जो चर्च में जाने वाले लोग, वो लोग को पता चला कि ये लड़का, ये लड़का विजय नाम का लड़का, ये ऐसे यीशु मसीह का प्रचार करता है और ऐसे घर घर नगर नगर में जाकर के यीशु के बारे में बोलता है, ऐसे लोगों को पता चलने लगा। तो उस समय में कुछ लोग हमें ढूंढते हुए आए और वो लोग ने क्या करने लगे, बोले हमारे ये चर्च में आ जाओ और फेलोशिप में आकर के वचन सुनो, प्रेयर करो, ऐसा बोले। तो हमको भी अच्छा लगा वो बात। क्यों? क्योंकि हम भी ऐसे फेलोशिप ढूंढ रहे थे कि जहां जाकर के हम फेलोशिप कर सकें, प्रभु यीशु पर विश्वास करने वाले लोगों को हम भी मिल सकें, प्रभु यीशु पर विश्वास करने वाले लोगों के द्वारा और हम सीख सकें कि प्रभु यीशु पर विश्वास करके कैसे जिए जाते हैं, उसके नियम क्या है, उसके कायदे क्या है। मैं भी सीखना चाहता था क्योंकि मुझे पता नहीं था मसीह यीशु पर विश्वास करके जिंदगी कैसे जी जाती है। मुझे इतना तो पता चल गया कि परमेश्वर मुझसे प्यार करता है, उसने अपना इकलौता बेटा मेरे लिए कुर्बान किया, उस पर विश्वास करूंगा तो अनंत जीवन मिलेगा। लेकिन उस पर कैसे विश्वास करके अनंत जीवन मिलता है यह भी मुझे मालूम नहीं था। मैं इतना मूर्ख था और मैं बाइबल को पढ़ता तो जरूर था, बाइबल को मैं पढ़ता जरूर था, लेकिन बाइबल को पढ़कर उस पर कैसे विश्वास किया जाए और कैसे वो आत्मिक जीवन जिया जाए, इसके बारे में सच्ची में मैं नहीं जानता था। तो मैंने बहुत बार बाइबल पढ़ा, लेकिन मैं सटीकता से समझने में असफल था। सटीकता से जब मैं समझने में असफल था तो उस समय से हम लोग फेलोशिप के लिए जाने लगे। तो उस समय जब हम पहली बार फेलोशिप करने के लिए चर्च में गए, तो जब मैं चर्च में गया तो वहां पे पास्टर जी सिखा रहे थे, शत्रुओं से अपने समान प्यार करो, झूठ मत बोलो। वहां पे सिखाया जा रहा था आज्ञाओं के बारे में। तो बाइबल में आपको यह बात जानने की जरूरत है कि दस आज्ञाएं हैं जिसको हम मूसा की व्यवस्था कहते हैं। तो वो मूसा की व्यवस्था में 613 नियम और आज्ञाएं हैं, लगभग 613 के लगभग। तो उन आज्ञाओं में, उन नियमों में क्या है, कुछ आज्ञाएं और नियम ऐसे हैं ऐसा करो बोल के कहा गया है, और कुछ आज्ञा और नियम ऐसे हैं ऐसा मत करो बोल के कहा गया है। तो वो सारे जो व्यवस्था की बातें हैं उनको अगर लोग शॉर्ट में बनाते हैं तो उसको मुख्य दस आज्ञा कहा गया है। यूजुअली मसीह लोग जो हैं, क्रिश्चियन लोग जो हैं, इन दस आज्ञाओं का पालन करना चाहते हैं और उनके चर्चेस में ऐसे सिखाया जाता है कि आप इन परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करो क्योंकि यह हमारे परमेश्वर की आज्ञा है, यह हमारे परमेश्वर की आज्ञा है, यह हमारे परमेश्वर के विधि और नियम है। अभी यह बात सही है कि वो आज्ञा, विधि और नियम परमेश्वर के हैं, लेकिन किस उद्देश्य से परमेश्वर ने दिया है यह कोई नहीं जानता। वो उद्देश्य जाने बिना लोग क्या करते हैं, जस्ट वो दस आज्ञाओं का पालन करो बोल के बोलते हैं, और वो लोग खुद भी पालन करने का कोशिश करते हैं, खुद पालन नहीं कर सकते हैं, और दूसरों को पालन करो बोलते हैं, वो लोग भी पालन नहीं कर सकते हैं। कुछ लोग दस आज्ञा में से नौ आज्ञा पालते होंगे। कुछ लोग दस के दस आज्ञा तो पालन नहीं कर सकते, लेकिन दस आज्ञाओं में से कुछ लोग आठ आज्ञा पालन करते होंगे, कुछ लोग सात आज्ञा पालन करते होंगे, कुछ लोग पाँच आज्ञा पालन करते होंगे, कुछ तो पहला और दूसरा आज्ञा पालन करेंगे, बाकी आज्ञा पालन नहीं कर सकेंगे। तो वो दस आज्ञाओं की शिक्षा वहाँ पे देते समय मेरे मन में क्या आया, जब बचपन में मेरी माँ ने मुझे बोला था झूठ मत बोलो, झूठ बोलोगे तो पाप है और वो पाप तुमको नरक में लेके जाएगा। मैंने झूठ नहीं बोलने की कोशिश की, लेकिन मेरे मुँह से तो झूठ निकल गया। अभी मैं मसीह बन गया हूँ, अब मैं क्रिश्चियन बन गया हूँ, अब मैं मसीह यीशु पर विश्वास करता हूँ, मतलब मैं क्रिश्चियन बन गया हूँ। मसीह यीशु पर विश्वास करना मतलब क्रिश्चियन हो जाना। एक्चुअली इसमें धर्म का परिवर्तन का बात नहीं समझा जाता है। मसीह यीशु पर विश्वास करने वाले लोगों को मसीही के लोग कहा जाता है, उनको क्रिश्चियन कहा गया, वो लोग मसीही लोग हैं ऐसा कहा गया। मसीह यीशु पर विश्वास करना मतलब मैं मसीही हो गया। मसीही हो गया मतलब लोग मुझे क्रिश्चियन धर्म का बोल के देखना शुरू करते हैं। ये लोगों का नजरिया है। लेकिन असलियत में मसीह यीशु पर विश्वास करना मतलब हमारे उद्धारकर्ता से उद्धार को पाना है, पापों से क्षमा पाके नए सिरे से जन्म पाके स्वर्ग के राज्य को प्रवेश करना है। एनी how, आज मेरा ये टॉपिक नहीं है तो मैं इस पर आगे नहीं जाऊँगा। लेकिन उस समय में मेरे लिए मुश्किल की बातें क्या थी, चर्च में जाके, चर्च में जाके उनको सिखाया जा रहा है कि तुम वो दस आज्ञा का पालन करो बोल के, जो दस आज्ञा मैं पहले ही डिस्क्वालिफाइड हूँ, वो दस आज्ञाओं को मैं पालन कर ही नहीं सकता, वो सिखाया जा रहा था। तो जब वो सिखाया जा रहा था तो जैसे मैंने बचपन में मेरी माँ से पूछा था, माँ आप मुझे सिखा रहे हो झूठ मत बोलो, लेकिन माँ आप झूठ बोलते हो क्या नहीं? यहाँ से शुरू होता है। वैसे जब मैं पहली बार चर्च में गया, चर्च में मैंने ये सवाल पूछना शुरू कर दिया कि पास्टर आपने सिखाया कि झूठ मत बोलो, झूठ बोलना पाप है, लेकिन पास्टर मैं आपसे यह पूछना चाहता हूँ कि आप झूठ बोलते हैं या नहीं। यहाँ से मेरा बात करना शुरू हुआ। तो उस समय में वो पास्टर को थोड़ा अच्छा नहीं लगा, लेकिन मैं ऐसा ही मैं जीना नहीं चाहता था, मैं ऐसा ही जीना नहीं चाहता था। सच्ची में मुझे ठीक ठीक जानना था, इसलिए मैं पूछ रहा था। इसलिए नहीं पूछ रहा था कि मुझे किसी की परीक्षा करनी है या वो लोग पास्टर हैं और मैं उनसे ज्यादा ज्ञानी हूं, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता है। वो लोग तो मुझसे पहले मसीह बने हुए हैं, वो लोग तो मुझसे पहले विश्वास में जीते हैं और उनके पास पास्टर होने का पोजीशन भी है, मेरे पास पोजीशन नहीं, कुछ नहीं, मैं एक साधारण इंसान हूं। लेकिन मैं उनको पूछना चाहता था कि जो तुमने आज सिखाया कि झूठ मत बोलो, वो तुम झूठ बोलते हो क्या नहीं, मुझे ये पूछना था। क्यों? क्योंकि जो पास्टर सिखा रहे थे वो पास्टर सत्तर साल के आसपास के थे, बुजुर्ग पास्टर थे। तो पास्टर आज पचास साल से ज्यादा मसीह का जी-, मसीह जीवन जी रहे हैं।
लेकिन वो पास्टर झूठ बोल रहे हैं या नहीं? तो आप क्यों मुझे सिखा रहे हो कि झूठ मत बोलो? तो ये बात से वहाँ पे थोड़ा सा मुश्किलें पैदा हुई। तो उस समय में मैं जानना चाहता था और आत्मिक जीवन क्या है। तो वहाँ जाकर के हमने गाना सीखा, नाचना सीखा, फिर हालेलुया प्रेज the Lord ऐसा हाथ उठा के ऐसा ऐसा करने सीख गए। फिर आओ बीच बीच में ऐसा आ, आ करके आ, ये करके आँखें बंद करके प्रेयर करना सीख गए। फिर अचानक फिर हमको कहा गया हालेलुया बोलो, फिर हम लोग हालेलुया हालेलुया बोलना सीख गए। फिर वो जो भी एक दूसरे को मिलते praise the Lord praise the Lord ऐसा हाथ मिला के प्रेज the Lord करना सीख गए। तो इस प्रकार की जो बाहरी चीजें थी मैंने सब वहाँ जाके सीख ली। स्तुति आराधना करने सीख गया, प्रेयर करने सीख गया, प्रेज the Lord बोलने सीख गया, आँख बंद करके बीच बीच में बीच बीच में praise the Lord praise the Lord hallelujah hallelujah ऐसा बीच बीच में बीच बीच में ऐसा बोलने सीख गए। लेकिन जो सीखना चाहिए था वो नहीं सीख पाया। वो क्या है? बाइबल नहीं सीख पाया। परमेश्वर को सीखना मतलब बाइबल सीखना है। तो बाइबल के द्वारा हमें परमेश्वर का मन को जानना होता है। बाइबल में जो लिखा हुआ है उसमें कुछ भी मिलावट करने का अधिकार नहीं है। तो उस दौरान क्या हो गया, सच में मेरे मन में शिक्षा पाने का बहुत धुन था, मैं सच्ची में जानना चाहता था। इसके लिए वो लोग बोलने लगे इधर मीटिंग है चलो, उधर मीटिंग है चलो, इधर मीटिंग है उधर मीटिंग, जहाँ भी वो जाते वहाँ हम जाते, जो भी वो बोलते वो हम करते। और, और एक अनुग्रह मैंने जो बड़ा पाया था वो क्या था, मैं बाइबल बहुत पढ़ता था। जब बाइबल पढ़ता था तो मुझे एक चीज समझ में आता था, वो क्या है पता है आपको? बाइबल में जो मसीह लोग हैं और जो आज चर्चेस में दिखाई देने वाले मसीह, उनमें फर्क दिखाई देता था, लेकिन बोल नहीं सकता था। क्योंकि बोल क्यों नहीं सकता था? क्योंकि मुझे भी ठीक ठीक रीति से विभाजन करने नहीं आता था। तो मैं सोचता था जाने दो यार, उनका जिंदगी उनका है, अपने को क्या लेना देना है, वो, वो लोग अपना जिंदगी जीते हैं, उसका हिसाब परमेश्वर को वो लोग खुद देंगे, मुझे क्या है। तो मेरा मन उन दिनों में क्या हो गया, मेरा मन बाइबल को सीखने के प्रति गया। तो मैं बोला ठीक है, उन लोग के साथ रहते हुए भी मैंने बाइबल को सीखने की जरूरत है। तो मैंने बाइबल के प्रति हर किताबें जितनी मिलती मैं लेके आता, उनको पढ़ता, बाइबल को निरंतर पढ़ता। लेकिन एक चीज पक्का समझ में आने लगा था कि बाइबल में जो मसीह यीशु पर विश्वास करने वाले लोग, जिनको मसीह लोग कहा जाता है, और आज के जो चर्चेस में दिखाई देते हैं मसीह, जो मसीह लोग दिखाई देते हैं, इनमें बहुत सारी चीजों का फर्क मुझे दिखाई देने लगा, बहुत सारी फर्क, फर्क दिखाई देने लगा। प्रेरितों के काम में जब मैं पढ़ता था, कैसे लोग यीशु पर विश्वास करने के बाद उनका जीवन कितना अद्भुत होता है, वो लोग सुसमाचार को कैसे प्रचार करते हैं, कैसे वो अपनी सारी संपत्ति इकट्ठे करके, सारी संपत्ति भी अपनी नहीं मानते थे, वो लोग कलीसिया में ले जा करके उसको दे करके वो लोग सब सुसमाचार का काम करते थे। जैसे जैसे जहां जहां आवश्यकता होती ऐसे शक्तिशाली रूप से काम करते। उन लोग के बीच में पैसे को लेकर के झगड़ा नहीं है, जमीन और जायदाद को लेकर झगड़ा नहीं है, तेरा मेरा इस प्रकार का कोई भी दुनिया नहीं है। वो लोग बहुत सुंदर रीति से मसीह यीशु का प्रचार करते थे कि मसीह यीशु परमेश्वर का पुत्र है और उसने तुम्हारे पाप क्रूस पर खत्म कर दिए हैं, उसने तुमको धर्मी बनाया है, उसके द्वारा तुम्हें पापों की क्षमा मिलती है, उद्धार मिलता है, अनंत जीवन मिलता है। ऐसी बातें निरंतर सिखाई जाती थी।
लेकिन जब मैं यहाँ पे गया मेरे मन में बहुत सारे सवाल आने लगे। तो जब यूजुअली लोग मुझे पसंद नहीं करते थे क्योंकि मैं सवाल बहुत पूछता था, क्योंकि मुझे ऐसा ही आँख बंद करके मसीहत के पीछे नहीं चलना था। मैं कोई भी चर्च के पीछे ऐसे आँख बंद करके नहीं जाना चाहता था। मैं कोई भी पास्टर के पीछे ऐसे आँख बंद करके नहीं जाना चाहता था। मैं बाइबल में लिखी हुई बातों को पढ़ता भी था जो वो लोग सिखाते थे, तो मैं पढ़ता, सुनता, समझता, लेकिन कुछ चीजें थी जो मेरी आँखों से पूरी रीति से ढक गई। तो उन दिनों में हमें क्या सिखाया जाता था? तुम परमेश्वर की दस आज्ञाओं का पालन करो, यह सिखाया जाता था। लेकिन समस्या क्या थी, वो अभी वो बाइबल में लिखा हुआ है तो मुझे भी मालूम नहीं है। हाँ, परमेश्वर ने लिखा है तो होगा, परमेश्वर ने लिखा है तो हमने मानना चाहिए। तो मैं, मुझे लगा हाँ दस आज्ञाओं का पालन करना चाहिए। तो उस समय से मेरा मन कहाँ गिर गया? दस आज्ञाओं का पालन करने का कोशिश करने में गिर गया। तो जितना जितना मैंने दस आज्ञाओं का पालन करने का कोशिश किया, उतना उतना मैं डिस्कवर करने लग गया कि मुझमें पाप है, मैं पापी हूँ और मैं आज्ञाओं का पालन नहीं कर सकता। हाँ, लिखा है कि उसमें झूठ मत बोलो, जो लिखा है कि उसमें तुम्हारे, तुम अगर किसी को कुदृष्टि से देखोगे तो भी तुमने उसके साथ व्यभिचार कर चुके हो। ऐसे बहुत सारे अनगिनत चीजें थी जो मेरे मन को बहुत ही उलझा के रख देती थी। तो अंत में यीशु मसीह पर विश्वास करके जीने का जीवन छोड़ के यीशु पर विश्वास करके कैसे जिया जाता वो तो मैं नहीं जान सका, लेकिन मेरा मन व्यवस्था के कर्मों में गिर गया। मुझे किसी ने नहीं सिखाया कि, कि यीशु ने मुझे कैसे धर्मी बनाया। मुझे किसी ने नहीं सिखाया यीशु के लहू से कैसे मेरे पाप धुल गए। मुझे किसी ने नहीं सिखाया कि यीशु कैसे मेरी जगह क्रूस पर मर के उसने मुझे धर्मी बनाया, उसने मुझे पवित्र बनाया, उसके लहू में मेरे पाप क्षमा हो गए, परमेश्वर मेरे पाप याद करते ही नहीं है। ये सत्य सिखाने वाला मुझे कोई भी नहीं मिला। जो भी मिले उन्होंने मुझे क्या सिखाया? व्यवस्था का पालन करो, व्यवस्था का पालन करो। मुझे यही सिखाया गया कि तुम व्यवस्था का पालन करो। मुझे यही सिखाया गया कि तुमने व्यवस्था को पालन करना चाहिए। तो मैं जितना भी दस आज्ञा पालन करने की कोशिश करता, मैं दस आज्ञा को पालन नहीं कर सकता। और जितना भी मैंने दस आज्ञा पालन करने की कोशिश की, लेकिन दस आज्ञाओं के बारे में मैं ज्यादा आज नहीं बोल पाऊँगा, तो मैं आपको थोड़ा सा बताऊँगा कैसे बाइबल है और हम कैसे सीखते थे, वो बात थोड़ा मैं आपको बता के खत्म करूँगा आज। कैसे आपका मन में मेल मिलाप हो सकता है इसके बारे में समझाने के लिए मुझे ये चीज बोलना पड़ता है। तो व्यवस्था विवरण, व्यवस्था विवरण के अगर उसके 28 अध्याय को अगर आप देखोगे तो व्यवस्था विवरण 28 अध्याय में वो व्यवस्था के बारे में लिखा है। व्यवस्था मतलब उन आज्ञा और विधि जो व्यवस्था के अनुसार आए हैं। उसमें क्या है, यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा की सब आज्ञाएँ, यहाँ देखिए सबसे पहला कंडीशन क्या है, सब आज्ञाएँ। यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा की सब आज्ञाएँ जो मैं आज तुझे सुनाता हूँ चौकसी से पूरी करने को चित लगाकर उन्हें सुने, तो वह तुझे पृथ्वी की सब जातियों में श्रेष्ठ करेगा। तो ये, ये जो व्यवस्था की बातें, जब परमेश्वर ने लोगों को व्यवस्था दी, दस आज्ञा दी, तो दस आज्ञा देते समय सबसे पहला कंडीशन क्या है पता है आपको? सब आज्ञा पालन करेगा तो ये आशीर्वाद तुझे मिलेगा। सब आज्ञा।
दस आज्ञाओं में से दस आज्ञा पूरा अगर तुम पालन करते हो तो ये आशीष मिलेगा। वो आशीष किसके आगे लिखा हुआ है? कैसा लिखा है? फिर अपने तू अपने परमेश्वर यहोवा की सुनने के कारण ये सब आशीर्वाद तुझ पर तुझ पर पूरे होंगे। धन्य हो तू नगर में, धन्य हो तू खेत में, धन्य हो तेरी संतान और तेरी भूमि की उपज और गाय और भेड़ बकरी आदि पशु के बच्चे। धन्य हो तेरी टोकरी, धन्य हो तेरी कठौती, धन्य हो तू भीतर आते समय, धन्य हो तू बाहर जाते समय। यहोवा ऐसा करेगा कि तेरे शत्रु जो तुझ पर चढ़ाई करेंगे वो तुझसे हार जाएँगे। एक मार्ग से तुझ पर चढ़ाई करेंगे परंतु तेरे सामने से सात मार्ग से होकर भाग जाएँगे। ये वचन हमेशा सुनता था मैं, धन्य होगा तू, धन्य होगा तू, धन्य होगा तू, धन्य होगा तू। लेकिन कब धन्य होऊँगा, कब धन्य होऊँगा? आगे देखिए, तेरे खेतों पर जितने कामों पर तू हाथ लगाएगा उन सबों पर यहोवा आशीष देगा। इसलिए जो देश तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे देता है उसमें वह तुझे आशीष देगा। मैं ये सब आशीष का इंतजार करता था, आज नहीं तो कल मुझे आशीष मिलेगा, आज नहीं तो कल मुझे आशीष मिलेगा। उस दौरान मैं पास्टर बन गया था, रहने के लिए घर नहीं था, पत्रे के एक झोपड़े में रहता था। खाने के लिए भी बहुत मुश्किल होती थी, मुश्किल से तीन हज़ार रुपये पगार मिलता था। उसमें से पच्चीस सौ तो मैं दूसरे पास्टर लोगों को भेज देता था। मुझे लगता था मुझे ऐसे आशीष मिलेगा। पाँच सौ रुपये से मैं मेरे जीवन को चलाने की कोशिश करता था और मैं सोचता था मैं धन्य हो जाऊंगा, धन्य हो जाऊंगा, धन्य हो जाऊंगा। ये धन्य वचन कब आते हैं? जब सारी आज्ञा पूरी पालन करोगे। लेकिन मेरे को किसी ने नहीं बताया सारी आज्ञा पालने पर यह मिलेगा। सबने मुझे बोला ये मिलेगा, ये मिलेगा, ये मिलेगा, ऐसे सिखाया गया। तो चर्चेस क्या सिखाती थी? चर्चेस सिखाती थी कि सारे आशीर्वाद तुमको मिल जाएंगे यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा की आज्ञाओं को मानते हो, उस मार्ग पर चले तो वो अपनी शपथ के अनुसार तुझे अपनी पवित्र प्रजा करके स्थिर रखेगा और पृथ्वी के देश देश के सब लोग देख कर कि तू यहोवा का कहलाता है तुझसे डर जाएंगे। जिस देश की विषय यहोवा तेरे पूर्वज को शपथ खाकर तुझे देने को कहा था उसमें वह तेरी संतान की और भूमि पर की उपज की और पशुओं की बढ़ती को तेरी भलाई करेगा। यहोवा तेरे लिए आकाश रूपी उत्तम भंडार को खोलकर तेरी भूमि पर समय पर मेह बरसाएगा करेगा और तेरे सारे कामों पर आशीष देगा और तू बहुत तेरे जातियों को उधार न देगा परंतु किसी से तुझे उधार लेना न पड़ेगा। तो ऐसे लिखा है कि तू बहुत सारी जाति को उधार देगा, तुझे उधार लेना नहीं पड़ेगा। लेकिन मेरा जिंदगी उधारी में ही चलता था, उधारी लिए बिना नहीं चलने। बहुत सारे लोग इस वचनों का गलत समझते हैं। ये सिखाया जाता था हमको, तू सिर नहीं, ये तू पूंछ नहीं, तू सर कहलाएगा। हाँ, तुझे उधारी लेनी नहीं पड़ेगी, तुझे उधारी देनी पड़ेगी, तुझे दूसरों को उधार देगा, ऐसे बोल के सिखाते थे। लेकिन ये सब आशीर्वचन कब एक इंसान को मिलता है ये नहीं सिखाता था कोई। तो हमको क्या चाहिए? हमको तो आशीष चाहिए, लालची लोग तो हैं ही हम। आशीष चाहिए बोल के बस ये वचन को ऐसे ही समझ लेते थे। लेकिन सारी आज्ञा पालन नहीं करेंगे तो क्या होगा, ये तो कोई हमको समझाया ही नहीं। उस समय में जब हम लोग देखते थे तेरह में लिखा है, और यहोवा तुझको पूंछ नहीं किंतु सिर ही ठहराएगा। ये वचन हमको बहुत अच्छा लगता था। ये स्पेशली बारह और तेरह वचन हमको बहुत अच्छा लगता था। हुँ? तुझे उधार लेना नहीं पड़ेगा, तू उधार देगा। तुझे पूंछ नहीं, तू सर होगा, तू नीचे नहीं ऊपर ही रहेगा। यदि यहोवा, यहोवा परमेश्वर की सारी आज्ञा जो मैं आज तुझको सुनाता हूं उनके सामने मन लगाकर चौकसी करे। तो जब हम ऐसे वचन सुनते थे ना, हमको सिर्फ क्या सिखाया जाता था पता है आपको? तू पूंछ नहीं होगा, तू सिर होगा। कब होगा? तू उधार नहीं लेगा, तू उधार देगा। कब देगा? कब देगा? क्या देगा? कैसे देगा? अगर आज आप मसीहत को देखोगे तो बहुत हैरान लगेगा आपको। आज मसीह लोग सच में बाइबल को देखना पसंद नहीं करते हैं। वो नहीं जानते हैं बाइबल में क्या लिखा हुआ है। अगर वो परमेश्वर के इन वचनों को ध्यान से पढ़ें, ध्यान से देखें, क्या सच में मैं ईश्वर की सारी आज्ञा पालन करता हूं? चेक कीजिए, क्या सच में मैं ईश्वर की सारी आज्ञाओं का पालन कर रहा हूं? दस की दस आज्ञा पालन करते हैं? ये कब होगा? जब आप आज्ञाओं को पालन करोगे तब होगा। आज्ञा पालन नहीं करोगे तो ऐसा नहीं होगा। लेकिन अगर आप आज्ञा नहीं मानेंगे तो क्या होगा? हाँ? अगर आप आज्ञा नहीं मानोगे तो क्या होगा? वो भी पंद्रह वचन के आगे लिखा है। आइए पंद्रह के आगे पढ़ेंगे। चौदह तक आज्ञा पालन करोगे तो आशीष मिलेगा। पंद्रह से अगर आज्ञा पालन नहीं करोगे तो क्या होगा? मतलब दस आज्ञाओं में से एक आज्ञा अगर आप तोड़ोगे, दस आज्ञाओं में एक आज्ञा है लालच मत कर, दस आज्ञाओं में एक आज्ञा है झूठ मत बोल। उदाहरण के लिए आपने बाकी सारी आज्ञाओं का पालन किया, एक दो तीन चार पांच छह सात, सारी आज्ञाओं का पालन किया, लेकिन एक आज्ञा के विषय में आप चूक गए। एक आज्ञा के विषय में चूक गए। एक आज्ञा मतलब क्या? आपने झूठ बोल दिया या फिर आपने लालच कर लिया, तो आपका क्या होगा? ओके, एक बार ये व्यवस्था विवरण अट्ठाईस पंद्रह को ऐसे ही रख के नया नियम में याकूब उसका दो अध्याय दस वचन एक बार पढ़ेंगे। याकूब उसका दो अध्याय दस वचन को पढ़ के हम ये फिर से व्यवस्था विवरण में आएँगे, क्योंकि वो सेम यही बातें बताता है। याकूब का पुस्तक भी यही बातों को बताता है व्यवस्था के बारे में। इसके लिए देखिए उसमें क्या लिखा हुआ है, व्यवस्था विवरण याकूब के दो दस में, क्योंकि जो कोई सारी व्यवस्था का पालन करता है परंतु एक ही बात में चुक जाए तो सब बातों में दोषी ठहर चुका है। ओके, आपने दस आज्ञाओं में से नौ आज्ञाओं का पालन किया, लेकिन आपने एक आज्ञा में चुक गए, आप आपने झूठ बोल दिया या आपने लालच किया, तो आप कितनों के प्रति दोषी ठहरोगे? आप सारे नियमों के प्रति दोषी हो जाओगे। तो दोषी होने वाले लोगों को क्या सजा है? वो भी सजा है। तो फिर से आइए व्यवस्था विवरण में आइए फिर से।
फिर से लौट आइए, व्यवस्था विवरण अट्ठाईस अट्ठाईस अध्याय में फिर से आइए। आज मैं आपको ये दिखाऊँगा कि कैसे हमारे आत्मिक जीवन की समस्याएँ होती है, इनके बारे में मैं आपसे आज बात कर रहा हूँ। व्यवस्था विवरण 28 के 15 में फिर से आइए और वहाँ पे देखेंगे व्यवस्था विवरण 28 के 15 में क्या लिखा हुआ है। परंतु यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा की बात न सुने और उसकी सारी आज्ञाओं और विधियों को पालने में जो मैं आज तुझे सुनाता हूँ चौकसी नहीं करेगा, तो ये सब श्राप तुझ पर आ पड़ेंगे। ओके, सिर्फ आशीष होता तो ठीक था, आपने पालन किया आपको मिल गया, ठीक है। आपने पालन नहीं किया आपको नहीं मिला, ठीक है, यहाँ तक ठीक है। लेकिन आप आज्ञा जब तोड़ते हो, तो आज्ञा पालन जब नहीं करते हो, तो आपको आशीष नहीं मिलता है, वो तो ठीक है, लेकिन शाप नहीं मिलेगा ऐसा नहीं है, शाप मिलेगा। तो मैंने बहुत ही श्रापित आत्मिक जीवन जिया पाँच साल चर्च में जाके। पाँच साल मैंने एक श्रापित आत्मिक जीवन जिया, क्योंकि मुझे परमेश्वर की व्यवस्था को ठीक रीति से सिखाने वाले कोई भी नहीं मिले। तो मुझे सिखाने वाले ने क्या सिखाया आप जानते हैं? व्यवस्था विवरण 28 से 1 से 14 तक सबने सिखाया, लेकिन व्यवस्था विवरण 28 का 15 से लेकर के 68 68 वचन तक सिर्फ श्राप के वचन लिखे हुए हैं, सिर्फ श्राप की बातें लिखी हुई है। मुझे पता नहीं आप कितना पढ़ पाओगे, चलो थोड़ी देर पढ़ लेते हैं, क्योंकि पता नहीं आपके हाथ में बाइबल होगा नहीं होगा, शायद से आप मोबाइल से वचन सुन रहे होंगे। तो आओ, मैं इसलिए आप लोग को बाइबल दिखाता हूँ, स्क्रिप्चर दिखाता हूँ, ताकि जब आप भी घर में जाओगे दोबारा ये आप ये लेक्चर को सुनिए और उसके बाद अपने बाइबल को चेक कीजिए क्या सच में ऐसा ही है क्या। तो अभी व्यवस्था विवरण अट्ठाईस अध्याय पंद्रह वचन क्या लिखा है? परंतु यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा की बात न सुने और उसकी सारी आज्ञा और विधियों को पालने में जो मैं आज तुझे सुनाता हूँ चौकसी नहीं करेगा, तो ये सब श्राप तुझ पर आ पड़ेंगे। मतलब क्या? अगर आपने लालच किया तो ये सब श्राप आ जाएगा, अगर आपने झूठ बोला तो ये सब श्राप आ जाएगा। ऐसा बोलने से नहीं होगा, हे परमेश्वर मैंने झूठ बोलने का पाप किया मुझे माफ कर दो, इतना बोलने से नहीं होगा। श्राप आएँगे, आपको जानना है ये बात। ये परमेश्वर की व्यवस्था है, ये व्यवस्था का एक उद्देश्य है। कल भी मैंने आप लोग को बताया था व्यवस्था के बारे में हमने गलतफहमी नहीं करना है, क्योंकि व्यवस्था एक सटीक उद्देश्य से है। अगर व्यवस्था के बारे में आपने गलतफहमी किया तो आप एक श्रापित आत्मिक जीवन जियोगे और यीशु से आप कभी नहीं मिल पाओगे, आप कभी पाप से मुक्ति नहीं पाओगे, आपके अंदर पाप का पाप रह जाएगा और आप श्रापित एक आत्मिक जीवन जियोगे और अंत में आपको नरक में जाने से भी आपकी आत्मा को कोई उद्धार नहीं कर पाएगा। यह बात आपको जानने की जरूरत है। इसलिए शैतान भी हमको उसी तरीके से धोखा देना चाहता है। इसलिए ये जो व्यवस्था को सिखाते हैं ना लोग, तो वो सिखाने वाले ये पूरा व्यवस्था को सिखाना चाहिए, आधा आधा नहीं सिखाना चाहिए। उनको जो अच्छा लगता वो उन्होंने नहीं सिखाना चाहिए। बाइबल को हमने पूरे बाइबल को विश्वास करना है और उसके साथ में ये वचन लिखने के पीछे परमेश्वर का मन क्या है, परमेश्वर का उद्देश्य क्या है, ये जानना है। इस तरीके से आप ठीक रीति से परमेश्वर के मन से मिल जाओगे।
तो अभी परमेश्वर ने यहाँ पे लिखा हुआ है कि यदि तू अपने परमेश्वर यहोवा की बात न सुने और उसकी सारी आज्ञा और विधियों को पालने की जो मैं आज तुझे सुनाता हूँ चौकसी नहीं करेगा, तो ये सब श्राप तुझ पर आएगा। तुमने झूठ बोला तो भी ये श्राप आ जाएँगे। तो कैसे श्राप आएँगे? देखो, अर्थात शापित हो तू नगर में, शापित हो तू खेत में। आप थोड़ा सोचो, जहाँ कहीं आप जाओ वहाँ आप श्रापित हो जाओगे। कैसे होगा आपका हाल? मैं इस हाल में रहा हूँ पाँच साल। मेरी दशा कैसी थी मैं आपको बताता हूँ एक एक करके, पूरी मेरी दशा लिखी हुई है। शापित हो तेरी टोकरी और शापित हो तेरी कठौती। सच में मेरी टोकरी शापित थी। मैं कभी खुशी की रोटी नहीं खाया उस दौरान। शापित हो तेरी संतान, भूमि की उपज और गाय और भेड़ बकरियों के बच्चे, इनमें से कुछ भी चीज मेरे पास नहीं थे। मेरे पास कोई उपज नहीं था, मेरे पास कोई संपत्ति नहीं थी, सबका सब बर्बादी बर्बाद था। शापित हो तो भीतर आते समय, शापित हो तो बाहर जाते समय। फिर जिस जिस काम में तू हाथ लगाए उसमें यहोवा तब तक तुझको शाप देता और भयतुर करता रहे और धमकी देता रहेगा जब तक तू मिट न जाए और शीघ्र नष्ट न हो जाए। इस कारण होगा कि तू यहोवा को त्याग कर दुष्ट काम करेगा। तो मैं ऐसा भयतुर था, इतना डरा हुआ, थर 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 कांपता था। मेरे हृदय में कोई शांति नहीं था, मेरे मन में कोई, क्यों? क्योंकि यहोवा मुझे भयतुर करता था। याद रखना, भयतुर भी यहोवा ही करता है, निर्भय भी यहोवा ही करता है। साहसी भी परमेश्वर बनाता है और भयतुर भी परमेश्वर ही बनाता है। परमेश्वर ही आशा और हिम्मत देता है, परमेश्वर धमकी भी देता है। तो परमेश्वर मुझे निरंतर धमकी दे रहा था। आप जानते हैं क्यों? क्योंकि मैं गलत राह पे जा रहा था। गलत राह कौन सा है? मैं व्यवस्था को पालन करके धर्मी बनूँगा, व्यवस्था को पालन करके मैं आशीषित होऊँगा, ये गलत राह है। ये परमेश्वर को त्यागने वाला आदमी है। जो सोचता है मैं व्यवस्था पालन करूँगा वो यहोवा को त्याग देगा, यीशु को त्यागेगा, ऐसे लिखा है। अगर ये बात को अगर आपको क्लियर नहीं समझ में आ रहा है तो ये बात को समझाने के लिए फिर से गलतियों उसके पाँच अध्याय में लिखा है जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये गलतियों अट्ठाईस बीस को ऐसे ही पकड़ के आप फिर से गलती नया, नया नियम को जोड़ जोड़ के मैं आपको बता रहा हूँ। गलतियों की पुस्तक उसके पाँच अध्याय में अगर आप देखेंगे तो लिखा है, जो कोई व्यवस्था से धर्मी होना चाहता है मसीह से अलग और अनुग्रह से गिर गया बोल के लिखा हुआ है। गलतियों उसका पाँच अध्याय चार वचन में लिखा है, तुम जो व्यवस्था के द्वारा धर्मी ठहरना चाहते हो मसीह से अलग और अनुग्रह से गिर गए हो। आप देखना, एक है व्यवस्था का रास्ता, एक है मसीह का अनुग्रह का रास्ता। मसीह पर विश्वास के द्वारा अनुग्रह से तुम धर्मी होना हो सकते हो। मसीह पर विश्वास के द्वारा अनुग्रह से तुम उद्धार प्राप्त करते हो। मसीह पर विश्वास करके अनुग्रह से तुम आशीर्वाद प्राप्त करते हो। एक और रास्ता है। और दूसरा रास्ता कौन सा है?
मसीह से अलग, अनुग्रह से अलग एक रास्ता है। वो कौन सा है? व्यवस्था का रास्ता। व्यवस्था का रास्ता मतलब कौन सा है? दस आज्ञा तुम पालन करो तो तुमको आशीर्वाद मिलेगा। दस आज्ञा तुम पालन करो तो तुम धर्मी बनोगे। जो भी परमेश्वर बोलता है, सारी आज्ञा जो विधि जो परमेश्वर ने दी है, वो सारे तुम पालन करोगे तो तुम धर्मी हो जाओगे। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है? तुम जो व्यवस्था के द्वारा धर्मी ठहरना चाहते हो, मसीह से अलग और अनुग्रह से गिर गए हो। तो अभी यहाँ पे दो रास्ते हैं हम पापियों को, जो हम माँ के गर्भ से पाप में जन्मे, हम लोग पाप में जन्म के कारण, हम पाप के कारण नरक, नरक में जा रहे हैं, हम लोग एक श्रापित जीवन जी रहे हैं। लेकिन हमको ये दो रास्ते मिलते हैं, दो रास्ते। एक है मूसा का रास्ता, इसको व्यवस्था का रास्ता कहा गया है। बहुत सारे लोग आज इस रास्ते से मसीह जीवन जी रहे हैं, चर्च जाते हैं, व्यवस्था से धर्मी होने का कोशिश करते हैं। मतलब क्या? दस आज्ञा पालन करूँगा तब मैं धर्मी बनूँगा। परमेश्वर ने बोला है झूठ नहीं बोलने के लिए, मैं झूठ नहीं बोलूँगा और मैं धर्मी बनूँगा। परमेश्वर ने बोला है चोरी नहीं करने के लिए, मैं चोरी नहीं करूँगा और मैं धर्मी बनूँगा। परमेश्वर ने बोला है व्यभिचार नहीं करने के लिए, मैं व्यभिचार नहीं करूँगा और मैं धर्मी बनूँगा। यह मतलब व्यवस्था के कर्मों के द्वारा धर्मी बनने का रास्ता। लोग 99% लोग आज इस रास्ते पे जा रहे हैं और लोग अपने कर्मों से धर्मी बनने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन व्यवस्था के द्वारा तो कोई भी धर्मी नहीं बनता। रोमियो तीन अध्याय बीस वचन जो आपको मैं निरंतर सिखा रहा हूँ, रोमियो तीन के बीस, बीस में लिखा हुआ है कि व्यवस्था के कर्म के द्वारा कोई भी मनुष्य परमेश्वर के सामने धर्मी नहीं बनेगा। व्यवस्था के द्वारा पाप की पहचान होती है। तो व्यवस्था इंसान को धर्मी बना ही नहीं सकती, क्योंकि व्यवस्था का उद्देश्य इंसान को धर्मी बनाना नहीं है। व्यवस्था का उद्देश्य इंसान को आशीष देना भी नहीं है। इसलिए तो आशीष के वचन खाली चौदह लिखे हैं और श्राप के वचन पूरा बाइबल भरा हुआ है श्राप के वचन से। तो परमेश्वर क्या बोलना चाहते हैं? परमेश्वर क्या बोलना चाहते हैं? परमेश्वर बस आपको एक मौका दे रहे हैं यह आपको समझने के लिए कि आप परमेश्वर की पवित्र आज्ञाओं का पालन नहीं कर सकते, क्योंकि आप पाप में जन्मे हुए पाप के पुलिंदे हैं। एक पापी को परमेश्वर की आज्ञा नहीं चाहिए, एक पापी को क्या चाहिए? परमेश्वर का अनुग्रह चाहिए। और एक पापी को यीशु चाहिए, जो यीशु उसको उसके पाप से छुटकारा देता है। वो यीशु जो इसके पाप के लिए खुद क्रूस पे मरता है, वो यीशु जो इसके पाप को क्रूस पर खत्म करता है, वो यीशु जो इसके श्राप को, व्यवस्था का श्राप को क्रूस पर खत्म करता है, वो यीशु जो इसको अपने लहू से धो के धर्मी और पवित्र बनाता है, और वो यीशु उसे परमेश्वर की संतान होने का अधिकार देता है, और वो यीशु एक पापी को धर्मी और पवित्र बनाता है बिना मूल्य, कुछ भी लिए बिना। यह अनुग्रह है। तो अनुग्रह का रास्ता है मसीह यीशु के द्वारा, लेकिन व्यवस्था का रास्ता भी है। तो मैं उन चर्चेस में गया तो मुझे वो चर्च ने क्या सिखाया? जब मैं चर्च में गया उन्होंने मुझे व्यवस्था के द्वारा धर्मी बनने के रास्ते पे लेके गए।
तो मेरा तो मसीह के साथ कोई नाता ही नहीं है, मेरे को तो मसीह से कोई लेना देना ही नहीं है। मैं जानता हूं, मैं यीशु पे विश्वास करता हूं, यीशु पे विश्वास करता हूं, मुंह में बोल रहा हूं, लेकिन यीशु पर विश्वास करने वाले आदमी के पास तो अनंत जीवन होना चाहिए, और एक पापी के पास तो अनंत जीवन नहीं होता। फिर मैं पापी क्यों हूं? क्या यीशु ने मेरे पाप नहीं धोए इसलिए मैं पापी हूं, या मैं व्यवस्था के द्वारा जी रहा हूं इसके लिए मैं पापी हूं? मैं कौन मुझे पापी होने का ज्ञान दे रहा है? व्यवस्था मुझे पापी ठहरा रहा है या यीशु मुझे पापी ठहरा रहा है? तो व्यवस्था का काम ही मुझे पापी ठहराना है और यीशु का काम मुझे धर्मी ठहराना है। व्यवस्था मेरे पाप को प्रकट करता है, मुझे पापी होने के ज्ञान को देता है, और यीशु मुझे धर्मी ठहराता है और अनुग्रह के द्वारा मुझे स्वर्ग देता है, क्योंकि यीशु ने मेरे पाप का कीमत चुकाया है, यीशु ने अपने लहू से मेरे पाप को धोया है। यह बात रियली चर्च जाने वाले लोगों को आज समझ में ही नहीं आता। वो लोग क्या करते हैं, मसीह को, अनुग्रह को, व्यवस्था को मिक्स कर देते हैं। ये शैतान कर रहा है। इसके लिए लोगों को ऐसा ज्ञान में पता है कि यीशु उनके पाप के लिए मरा, उनको पता है यीशु के लहू में उनके पाप धुलते हैं, लेकिन व्यवस्था के द्वारा तो उनको पाप का ज्ञान होता ही है। इसलिए हर दिन परमेश्वर के सामने जाके क्या बोलेंगे, हे परमेश्वर मुझ पापी पर दया करो, हे परमेश्वर मेरे पाप क्षमा करो, हे परमेश्वर मैं पाप नहीं करूं, ऐसी शक्ति दो। और दूसरे दिन फिर से व्यवस्था को तोड़ते हैं। व्यवस्था तो कोई पालन कर ही नहीं सकता। तो हम व्यवस्था के कर्म से धर्मी नहीं बनते, हम परमेश्वर के अनुग्रह और यीशु के बलिदान से धर्मी बनते हैं। तो आपको धर्मी बनने का, आपके कर्मों से धर्मी बनने का रास्ता नहीं है, यीशु के लहू के द्वारा, परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा धर्मी बनने का रास्ता है। लेकिन मुझे चर्च ने किस ओर ले, लेके गया? ये व्यवस्था के द्वारा धर्मी ठहराना चाहा। उन्होंने मुझे सिखाया दस आज्ञा पालन करो। परमेश्वर ने बोला ऐसा नहीं करने का, परमेश्वर ने बोला वैसा नहीं करने का, परमेश्वर ने बोला वैसा नहीं करना। आप खुद तो सब करते हैं। तो वो सिखाने वाले पास्टर लोगों को मैं पूछ देता था कभी कभी, माफ कीजिए अगर आप कोई पास्टर सुन रहे हैं तो माफ कीजिए, लेकिन अगर आप भी ऐसा सिखा रहे हैं तो गलत सिखा रहे हैं। आप खुद व्यवस्था पालन नहीं कर सकते हो। ये दुनिया में कोई नहीं जो व्यवस्था का पालन करता हो। बाइबल में लिखा है किसी स्त्री को कुदृष्टि से देखा उसने उसके साथ व्यभिचार कर चुका। क्या कोई ऐसी व्यवस्था पालन करने वाला इंसानों में से कोई है? क्या कोई इंसान बोल सकता है मैंने कभी किसी को कुदृष्टि से नहीं देखा? ऐसा बोल ही नहीं सकता है ना। क्या कोई ये व्यवस्था को पालन कर सकता है? नहीं। तो फिर तो वो तो व्यभिचारी बन गया, फिर कैसे धर्मी बनेगा वो? क्या वो स्वर्ग जा पाएगा? क्या कभी उसको अनंत जीवन मिलेगा? नहीं। उसको किधर लेके जाने की जरूरत है? मसीह यीशु से मिलाने की जरूरत है। धन्य है वो जो मेल मिलाप कराते हैं, धन्य है वो जो मेल मिलाप कराते हैं, क्योंकि वो परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। धन्य है जो मेल मिलाप कराते हैं। ये मेल मिलाप कराना मतलब क्या है? एक पास्टर का काम क्या होना चाहिए? एक पापी को व्यवस्था देने का काम नहीं होना चाहिए। एक चर्च का काम क्या होना चाहिए? लोगों को व्यवस्था सिखाना नहीं है, दस आज्ञा सिखाना नहीं चर्च का काम। चर्च का काम क्या है? लोगों को यीशु से मिलाना है। और यीशु का काम क्या है? एक पापी को पाप से छुटकारा देके उसको धर्मी और पवित्र बनाना है।
वो अनुग्रह की भूमि में जीने सिखाना है। लेकिन ऐसी चीजें मैं चर्च में जाके नहीं सीख सका, मेरे लिए बहुत खतरनाक बातें थी। मैं सच में परमेश्वर का धन्यवाद करता हूँ जो मुझे व्यवस्था से अलग करके मसीह यीशु और अनुग्रह के द्वारा कैसे हम धर्मी बनते हैं उस रास्ते पे लेके जाने के लिए कोई सेवक मिल गए मेरी जिंदगी में। नहीं तो मैं जीवन भर कहाँ रह जाता, व्यवस्था के द्वारा धर्मी ठहरने का कोशिश करते रहता, व्यवस्था के द्वारा मैं धर्मी बनना चाहता, व्यवस्था के द्वारा मैं आशीष पाना चाहता, आशीष तो नहीं मिलता, मुझे श्राप ही मिलता, मैं धर्मी तो नहीं बनता, मैं पापी का पापी रह जाता और अंत में कहाँ जाता, मैं नरक में ही जाता। क्रिश्चियन बन के, चर्च में जाके, बाइबल पढ़ के, प्रार्थना करके, चर्च का मेंबर बन के, ऑफरिंग दे के, उपवास करके, रो के, सब करके भी कहाँ जाता, मैं पापी रहता तो मैं नरक में ही जाता। लेकिन व्यवस्था के द्वारा जो धर्मी ठहरना चाहते हो, मसीह से अलग हो गए और अनुग्रह से गिर गए हो। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। तो लोग नहीं जानते वो क्या कर रहे हैं, मैं भी नहीं जानता था मैं क्या कर रहा हूँ। तो लेकिन जब मैंने व्यवस्था विवरण को जब आगे जाके जब मैंने देखा, सच में जब मैंने व्यवस्था विवरण को जैसा सीखना चाहिए वैसा सीखना शुरू किया, तो व्यवस्था विवरण 28 अध्याय में 20 वचन में देख के मैं पूरा हिल गया। तो व्यवस्था विवरण आठ-, आ, 28 अध्याय 20 वचन में देखेंगे तो क्या लिखा है, फिर जिस जिस काम में तू हाथ लगाए उसमें यहोवा तब तक तुझे शाप देता और भयतुर करता है और धमकी देता रहेगा जब तक तू मिट ना चाहे और शीघ्र नष्ट न हो जाए, या इस कारण होगा कि यहोवा को त्याग कर तूने दुष्ट काम किया है। तो अगर आप इन वचनों को अगर एक एक करके देखते हैं तो इन वचनों के द्वारा आप क्या डिस्कवर कर सकते हैं, ये वचनों के द्वारा आप डिस्कवर कर, कर, कर सकते हैं कि निरंतर आप एक श्राप के रास्ते पे जा रहे हो। क्यों? क्योंकि आप व्यवस्था से धर्मी होने का कोशिश कर रहे हो, आप व्यवस्था का पालन करने की कोशिश कर रहे हो, पाल तो नहीं पा रहे हो ना। आप में से कोई है जो मुझे बोल सकता मैंने 10 आज्ञा पूरा पाला है? नहीं बोल सकता। इसका मतलब आप कौन से कैटेगरी में आते हो? व्यवस्था को पालन करने की कैटेगरी में आते हो या व्यवस्था को नहीं पालन करने की कैटेगरी में आते हो? अगर आप व्यवस्था को पालन करने की कैटेगरी में आते हो तो ये 1 से लेकर 14 वचन का आशीष आपको मिलेगा। अगर व्यवस्था को पूरा पालन नहीं करते हो, ये कैटेगरी में आते हो, तो ये 15 से लेकर के 68 वचन तक जितने श्राप लिखे वो श्राप आपके पीछे भाग रहे हैं और आपको पता नहीं है। ऐसे मसीह जीवन हो चुका है, मेरा जीवन ऐसा हो गया। ये कौन करता है पता है आपको? जब एक गलत लीडर हमको मिल जाता है, एक गलत पास्टर हमको मिल जाता है, एक गलत पास्टर हमको परमेश्वर का मन जाने बिना बस बोलता है बस 10 आज्ञा पालन करो क्योंकि परमेश्वर ने दिया है पालन करो। लेकिन 10 आज्ञा दिया क्यों है जो हम पालन नहीं कर सकते, ऐसी आज्ञा क्यों दी है? लिखा है पाप का ज्ञान होने के लिए दिया है। तो परमेश्वर की ओर से हमको दो चीज मिली है, ओके। तो यहाँ पे अगर आप कंटिन्यू देखेंगे तो आप पढ़ लेना व्यवस्था विवरण 28 अध्याय का पंद्रह से लेके अड़सठ वचन तक भी पढ़ लेना। और अगर आपको इसके बारे में कुछ सवाल रहेगा तो कृपा करके आप मुझसे समय लेना और हम लोग इंडिविजुअल भी बात कर सकते हैं जूम के थ्रू भी। तो मैं आप लोग को इसके बारे में बोलना चाहता हूँ, अगर आपको मेरी बात समझने में अगर कुछ मुश्किल हुआ हो तो। तो ये व्यवस्था विवरण अट्ठाईस अध्याय बाईस वचन में अगर आप देखेंगे तो यहोवा तुझको क्षय रोग से, ज्वर से, दाह से, बड़ी जलन से, तलवार, झुलस और गेरुई से मारेगा और वो उस समय तक तेरा पीछा किया रहेंगे जब तक तेरा सत्यानाश ना हो जाए। अरे बाप रे, व्यवस्था के पीछे जाओगे तो व्यवस्था आपको सत्यानाश के पीछे लेके जाएगा, याद रखना, आप सत्यानाश हो जाओगे। मैंने बहुत मसीह लोगों को ऐसे सत्यानाश होते हुए देखा है, मैंने उन लोगों को रियली सत्यानाश होते हुए देखा है। इवन मैंने कई पास्टर लोगों के परिवार को, जब मैं महाराष्ट्र में मिनिस्ट्री करता था, मैंने कई पास्टर लोगों के परिवार को ऐसा सत्यानाश होते हुए देखा है। तो सच में मैं पास्टर नहीं बनना चाहता था, मैं सच में बहुत डरता था। क्यों? क्योंकि सत्यानाश होने के लिए कौन, लेकिन सत्यानाश होने के लिए ना, अनंत जीवन पाने के लिए एक्चुअली रास्ता भी है। तो अगर आप गलत रास्ते पे चले गए, अगर आपने खुद के ऊपर भरोसा किया और आपने परमेश्वर के वचन को अगर आपने अपने तरीके से किया, तो आप सिर्फ क्या हो सकते हैं, सत्यानाश ही हो सकते हैं। लेकिन अगर आप परमेश्वर के प्यार को और उसके अनुग्रह को, अगर यीशु मसीह के रास्ते को अगर आप ठीक रीति से जानोगे तो क्या होगा, आप सिर्फ अनंत जीवन ही प्राप्त कर सकते हो। तो यूहन्ना का पुस्तक अगर आप देखते हैं तो कंक्लूजन में अभी यूहन्ना का पुस्तक पहला अध्याय सत्रह वचन देखेंगे तो ये वचन के द्वारा आज का हम कंक्लूजन करेंगे। इसलिए कि व्यवस्था तो मूसा के द्वारा दी गई, परंतु अनुग्रह और सच्चाई यीशु मसीह के द्वारा पहुँची। अभी व्यवस्था जो हमको मूसा के द्वारा दी गई, क्यों दी गई? हालाँकि व्यवस्था की पुस्तक में ऐसा लिखा है कि व्यवस्था को पूरी पालन करोगे तो तुमको आशीष मिलेगा, लेकिन अगर पूरा पालन नहीं करोगे तो श्राप मिलेगा। तो अभी सवाल यह है कि परमेश्वर जानता था नहीं जानता था हम पूरी व्यवस्था पालन नहीं कर सकते हैं? परमेश्वर जानता था, इसलिए परमेश्वर ने व्यवस्था पालन करने का आशीष बहुत बड़ा लिखा ही नहीं है। परमेश्वर जानता है तुम मेरी व्यवस्था पालन करोगे ही नहीं। सिर्फ परमेश्वर इंसान को क्या सिखाना चाहता था, एक उद्देश्य था व्यवस्था देने का, क्योंकि व्यवस्था के आने से पहले भी इस संसार में पाप था, लेकिन लोगों को पाप का ज्ञान नहीं था। तो परमेश्वर ने व्यवस्था क्यों दी? फॉर एग्जाम्पल, झूठ मत बोल, ये व्यवस्था है। चोरी मत कर, ये व्यवस्था है। ये व्यभिचार मत कर, ये व्यवस्था है। ये चोरी, चोरी कर, ये चोरी मत कर, ये व्यवस्था आने से पहले इंसान चोरी करता था, नहीं करता था? चोरी करता था, लेकिन चोरी करना परमेश्वर के विरोध में पाप है, ये लोग नहीं जानते थे। झूठ बोलते थे, नहीं बोलते थे? बोलते थे, लेकिन व्यवस्था आने से पहले झूठ बोलना पाप है, वो लोग नहीं जानते थे। इसलिए परमेश्वर ने व्यवस्था दिया ताकि लोगों को पाप का पहचान हो जाए। ये जो मैं बातें बोल रहा हूं, रोमियो के तीन अध्याय के बीस वचन में लिखा है, रोमियो के पांच अध्याय के तेरह वचन में लिखा है, रोमियो के पांच अध्याय तेरह में लिखा है कि व्यवस्था के आने से पहले पाप जगत में था।
और पाप सब पर प्रभुत्व करता था, लेकिन व्यवस्था के बिना पाप को पहचाना नहीं जाता था। रोमियो सात अध्याय सात वचन में भी लिखा है कि यदि व्यवस्था ना कहती कि झूठ बोलो, झूठ बोलना पाप है, तो मुझे झूठ बोलना पाप है, पाप ही समझ में नहीं आता था। तो ये सारे वचनों के द्वारा आप लोग जान सकते हैं कि व्यवस्था क्यों दी गई है। इसके लिए जब आप व्यवस्था के बारे में पढ़ते हो तो व्यवस्था से रिलेटेड बाइबल में सारे बातें पढ़ने को आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि खाली वो एक वचन पकड़ के आप बोल दिए तू सिर सिर होगा, पूंछ नहीं होगा, और तू उधार देगा, उधार नहीं लेगा। प्रैक्टिकली देखो आप क्या कर रहे हो, आपका लाइफ क्या जा रहा है, आप किस और आत्मिक जीवन जी रहे हो, तो आपको समझ में आएगा मैं तो व्यवस्था का पालन नहीं कर सकता, तो मैं को क्या कहलाऊंगा, मैं सिर कहलाऊंगा, पूंछ कहलाऊंगा। सच में जब वो वचन प्रचार किया जाता था मुझे बहुत शर्म लगती थी, मैं जी रहा हूं पूंछ का जीवन और आप मुझे बोलते हो तू सर हो जाएगा, ये क्या है? असलियत में मुझे सच में पता नहीं था उस उन दिनों में। लेकिन व्यवस्था तो मूसा के द्वारा दी, क्यों दी? अगर व्यवस्था आपको धर्मी बना सकता, अगर व्यवस्था आपको आशीष दे सकता, अगर व्यवस्था आपको स्वर्ग में ले जाता, तो आपको यीशु की जरूरत नहीं थी, अनुग्रह की जरूरत नहीं थी, सच्चाई की जरूरत नहीं थी, आपको व्यवस्था काफी था। लेकिन व्यवस्था ना तो आपको धर्मी बना सकता है, ना तो व्यवस्था आपके पाप धोता है, ना तो व्यवस्था आपको आशीष देता है, और ना ही व्यवस्था आपको स्वर्ग देता है। व्यवस्था का उद्देश्य वो नहीं है, वो उद्देश्य किसका है? यीशु का है। इसलिए व्यवस्था का आने का समय भी है, यीशु का आने का समय भी है। तो अभी व्यवस्था से अलग होकर के यीशु पर विश्वास करने का समय है। अभी हम लोग ने व्यवस्था का दुनिया छोड़ना है, अभी आपको व्यवस्था से अलग होना है। यह जानकर कि व्यवस्था आपको धर्मी नहीं ठहराएगा, व्यवस्था आपको स्वर्ग नहीं देगा, व्यवस्था आपके पाप नहीं धोएगा, और व्यवस्था आपको आशीष भी नहीं देगा। तो व्यवस्था क्या करेगा? व्यवस्था आपको पापी ठहराएगा, व्यवस्था आपको दंडित ठहराएगा, व्यवस्था आपको श्रापित ठहराएगा, और व्यवस्था आपको सिखाएगा कि तू नरक में जा रहा है। ये उसका उद्देश्य है, ताकि आप किस पर विश्वास कर सको? यीशु पर विश्वास कर सको। तो यीशु के आने से पहले परमेश्वर ने व्यवस्था को भेजा ताकि इंसान को पता चले कि वो लोग पापी हैं, वो लोग नरक में जाने वाले हैं, वो परमेश्वर का पवित्र आज्ञा का पालन नहीं करते हैं। ये समझाने के लिए व्यवस्था दी गई यीशु से पहले। अगर व्यवस्था में ताकत होती हमारे पाप धोने का, व्यवस्था में ताकत होगी, दस आज्ञा में ताकत होती कि हमको स्वर्ग लेके जाने का, तो फिर यीशु की जरूरत नहीं है, फिर हमें यीशु के लहू की जरूरत नहीं है, हमें यीशु के बलिदान की जरूरत नहीं है। तो हमें व्यवस्था दी क्यों गई? ताकि हमें पाप का ज्ञान हो, ताकि हम पाप के बारे में जानें। लेकिन जब मैं चर्च में जाता था, मुझे सिर्फ इसी व्यवस्था के बारे में सिखाया जाता था। वो बोलते थे व्यवस्था को पालन करो, व्यवस्था को पालन करो। हम लोग बाबा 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 क्या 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 करते थे, इनकाउंटर मीटिंग, ये मीटिंग, वो मीटिंग, हर मीटिंग में जाके एक ही बात बोलते थे, प्रभु इस बार मेरे पाप क्षमा करो, अगली बार मैं पाप नहीं करूंगा, लेकिन इस बार मेरे हृदय में आ जाओ, मेरे प्रभु और मेरे परमेश्वर बन जाओ। कभी कभी तो हम लोग यहां तक हमने मूर्खता का काम किया है, पेपर में हमारे पाप हम लिखते थे, पेपर में हमारे पाप लिखकर हम क्या करते थे पता है आपको? आग में जलाते थे और नाचते थे, शैतान हरा हुआ मेरा यीशु विजयी हुआ। ऐसे मूर्ख का काम भी करते थे हम। क्यों? क्योंकि सिखाने वाले ऐसे सिखाते थे हमको। तो जो सिखाते थे हमको लगता था हाँ चलो यही तो रास्ता होगा। तो बस हम हमारे पाप लिखने शुरू कर देते। आठ साल में क्या पाप किया, पाँच साल में क्या पाप किया, दस साल में क्या पाप किया, कितने पाप याद करोगे आप? <laughs> हाँ, आप याद नहीं करोगे उतने पाप तो आपने किए होंगे, वो पाप तो आपको याद भी नहीं रहेगा। तो आप सारे पाप याद करके कहाँ लिखोगे? हाँ, पाप तो यीशु ने अपने लहू से सदा सर्वदा के लिए धोया है, क्योंकि यीशु हमारे पाप को जन्म से लेकर मरने दिन तक का जानता है। आदाम से लेकर के आखिरी दिन तक का सब पाप यीशु जानता है। इसलिए यीशु हमारा उद्धारकर्ता बना। यीशु के लहू से हमारे पाप धुल गए, हमें धर्मी और पवित्र यीशु ने बनाया। तो इसके लिए क्या लिखा है? इसलिए व्यवस्था तो मूसा के द्वारा दी गई, परंतु अनुग्रह और सच्चाई यीशु मसीह के द्वारा पहुँची। अगर व्यवस्था आपको धर्मी बना सकती तो आपको यीशु का अनुग्रह का जरूरत नहीं होता, यीशु का जरूरत नहीं होता। तो हम, क्योंकि हम व्यवस्था पालन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम व्यवस्था से धर्मी नहीं बन सकते, व्यवस्था से पवित्र नहीं बन सकते, व्यवस्था से आशीषित नहीं हो सकते, इसके लिए परमेश्वर ने हमें क्या दिया? यीशु दिया, ताकि यीशु पर विश्वास के द्वारा हम धर्मी बने, यीशु पर विश्वास के द्वारा हमको अनंत जीवन मिले, यीशु पर विश्वास के द्वारा हमको आशीष मिले, यीशु पर विश्वास के द्वारा हमको शांति मिले। लेकिन व्यवस्था और यीशु साथ में नहीं रह सकते आपके मन में। इसलिए आपको अभी आपका मन व्यवस्था से अलग करके आपको यीशु मसीह की दुनिया में प्रवेश करना है। व्यवस्था के रूम से निकल के यीशु के रूम में प्रवेश करना है। यीशु को मिलते ही यीशु आपको क्या बोलेगा? मैं तुझे धर्मी ठहराता हूं। क्यों? एक वचन पढ़ के खत्म करेंगे। रोमियो उसका चार अध्याय पच्चीस वचन। यीशु की दुनिया क्या है? यीशु की दुनिया यह है, वह हमारे अपराधों के लिए पकड़वाया गया और हमारे धर्मी ठहराने के लिए जिलाया भी गया। तो यीशु हमारे पाप के लिए, हमारे अपराधों के लिए वो क्रूस पर मरा। हमारे व्यवस्था जो हमने तोड़ा उसका श्राप यीशु ने लिया। हमने जो पाप किया उसकी कीमत यीशु ने चुकाई। हमने जो पाप किया वो पाप को यीशु ने अपने लहू से धोया। हमने जो व्यवस्था को तोड़ा वो व्यवस्था का श्राप यीशु ने अपने ऊपर लिया। और हम चंगाई पाए इसके लिए यीशु ने मार खाया। और यीशु ने परमेश्वर को प्रसन्न किया। यीशु ने परमेश्वर की सारी आज्ञाओं का पालन किया। दस आज्ञाओं का पालन करने वाला सिर्फ यीशु मसीह है। दस आज्ञाओं को यीशु ने पूरा किया। सब कुछ यीशु ने हमारे लिए किया और हमारा पाप और हमारा श्राप, हमारी बीमारी सब उसने अपने ऊपर लेके वो हमारी जगह क्रूस पर मरा जहाँ हमको मरना था। और वो हमारी जगह मर के उसको गाड़ा गया। तीसरे दिन यीशु जी उठा और जी उठाए हुआ यीशु आज आपसे मिलकर कहता है, तुम लोग धर्मी हो, तुम लोग श्राप मुक्त हो, तुम लोग पाप मुक्त हो, तुम लोग बीमार मुक्त हो, मैंने तुम्हें स्वतंत्र किया है। अगर तुम उस यीशु पर विश्वास करोगे तो तुम नाश नहीं होगे, तुम अनंत जीवन पाओगे। यीशु कौन है? जो तुमको धर्मी ठहराता है वो यीशु है।
वो यीशु कौन है जिसने अपने लहू से तुम्हारे पाप धोए, वो यीशु है। यीशु कौन है जिसने तुम्हारी व्यवस्था का श्राप खत्म कर दिया, वो यीशु है। ये व्यवस्था और यीशु का जीवन ऐसा है। लेकिन जिस चर्च में मैं गया वहां पे मुझे क्या सिखाया गया? व्यवस्था का पालन करो। वो सिखाने वाले खुद पालन नहीं करते थे। लेकिन जब सच में जब मैंने बॉर्न अगेन पास्टर से मिला, मैंने नए सिरे से जन्म पाए हुए पास्टर से मिला, जो उद्धार पाए हुए पास्टर ने जब मैं मिला पहली बार, तब मुझे ये चीज़ खुलासा हुआ, हाँ, व्यवस्था के कर्म से नहीं, यीशु मसीह के द्वारा हम बिना मूल्य धर्मी और पवित्र बनते हैं। क्योंकि यीशु हमारे पाप के लिए मरा है, यीशु हमारे श्राप के लिए वो क्रू-, श्रापित हुआ है, और यीशु हमारे पाप के लिए क्रूस पर बलिदान होकर के, और वो हमारे लिए क्या हुआ है, वो तीसरे दिन जी उठा और वो हमको धर्मी ठहराता है। मैं आशा करता हूं आज धन्य है वो जो मेल मिलाप कराने वाले हैं, क्योंकि वो परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। अगर आप व्यवस्था के साथ एक हो गए तो आप यीशु के साथ कभी मेल मिलाप नहीं कर पाओगे, और जब आपका यीशु के साथ मेल मिलाप नहीं होगा, आप परमेश्वर के पुत्र कभी नहीं कहलाएंगे, आप सिर्फ पापी के पापी कहलाएंगे। क्यों? क्योंकि व्यवस्था तो आपको क्या करेगी, सिर्फ पाप का पहचान देगी, लेकिन यीशु आपको क्या करेगा, पाप से मुक्त करेगा, आपको धर्मी बनाएगा, आपको पवित्र बनाएगा, आपको परमेश्वर की संतान होने का अधिकार देगा और आपको परमेश्वर के साथ मेल मिलाप कराएगा। मैं सच में आशा करता हूं ये मेल मिलाप का वचन आपके जीवन, जीवन में कार्य करे और आप आशीषित हो। आइए आज हम इतना ही बात करेंगे, खत्म करेंगे। आइए प्रार्थना करें। हमारे स्वर्गीय पिता, आपको धन्यवाद देते हैं। आपके वचन में लिखा है, धन्य हैं वो जो मेल मिलाप कराने वाले हैं, वो परमेश्वर के पुत्र कहलाएंगे। प्रभु पिता, सच में, आ, व्यवस्था के द्वारा कभी हमारा आपके साथ मेल मिलाप नहीं हो सकता, क्योंकि व्यवस्था को हम पालन नहीं कर सकते। हम पाप में जन्मे हैं और हमने जीवन में पाप करके जिया, इसके लिए हम कभी भी आपके पवित्र व्यवस्था का पालन नहीं कर सकते और ना ही हम व्यवस्था के द्वारा आपके साथ मेल मिलाप कर सकते हैं। लेकिन परमेश्वर, आपने हमें व्यवस्था दिया, फिर उसके बाद आपने यीशु दिया। क्यों? व्यवस्था के द्वारा आप चाहते थे कि हम पाप का पहचान पालें, और आप चाहते थे कि यीशु के द्वारा हम लोग धर्मी और पवित्र बन जाएं, यीशु के द्वारा हम आपकी संतान बन जाएं, और वो सब कुछ आपने कलवरी के क्रूस पर पूरा किया। और यीशु जो क्रूस पर मारा गया, वो हमारे पाप और हमारे अपराध और हमारे श्रापों को ख़त्म करके यीशु ने अपने लहू से हमारे पाप को धोके और यीशु तीसरे दिन जी उठा, और वो यीशु जी उठकर हमको गवाही दे रहा है, अब तुम और पापी ना रहे, तुम धर्मी बन गए। हम उस जी उठे हुए यीशु पर विश्वास करके हमें आपके साथ मेल मिलाप करके आपकी संतान बनने का आशीर्वाद में जीवन जीने दीजिए। यही हम आपसे प्रार्थना और विनती करते हैं। सभी बातों को आपके हाथ में और दया में सौंप कर यीशु के पवित्र नाम से हमने प्रार्थना किया स्वर्गीय पिता, आमीन। धन्यवाद। तो मैं बहुत धन्यवादित हूँ। तो इन दिनों में हम लोग ने लंबा समय रिट्रीट किया और उसके बाद कल और आज हमारा पोस्ट बाइबल सेमिनार है। कल शाम को भी हमने किया था, आज शाम को भी हम करेंगे। अगर आप में से कोई समय निकाल सकते हैं तो कृपा करके पोस्ट बाइबल सेमिनार में अटेंड होके परमेश्वर के वचन को सुनिए। और हमारा जो गुड न्यूज़ थियोलॉजी स्कूल है, ये बाइबल को सटीक शिक्षा देने के लिए स्थापित किया गया है ताकि बाइबल की शिक्षा लोग प्राप्त कर सकें। तो आप पास्टर हो, लीडर हो या साधारण कोई भी क्यों ना हो, आप सबको अधिकार है कि आप परमेश्वर का वचन ठीक रीति से सीखें। तो ये थियोलॉजी स्कूल हमें बाइबल की, बाइबल की सही शिक्षा हम एज it is पहुंचा सकें। इसमें कोई थ्योरी नहीं है या फिर इसमें कोई डॉक्ट्रिन नहीं है या फिर कोई डिनोमिनेशन नहीं है। ये सिर्फ बाइबल को एज it is सिखाया जाता है। जैसे मैं आपको हर दिन बाइबल सिखा रहा हूँ, उसी रीति से यहाँ पे पचास साल, तीस साल, ऐसे बीस साल, दस साल, ऐसे अलग अलग सालों साल परमेश्वर की सेवा करने वाले परमेश्वर के सेवक लोग, उनके जीवन में परमेश्वर ने उनको पवित्र शास्त्र कैसे समझाया है और कैसे शास्त्र का मीनिंग है जो इंसान को उद्धार की ओर चलाता है और सच्चा आत्मिक जीवन की ओर चलाता है, उसके बारे में ये शिक्षाएं दी जाती है। तो इसका फीस अभी बढ़ गया है, अभी दो सौ डॉलर हो गया है। तो मैं आशा करता हूँ आप जल्दी से रजिस्ट्रेशन कीजिए, तो आप ये इस थियोलॉजी स्कूल के द्वारा भी अनुग्रह पा सकते हैं, बाइबल सीख सकते हैं। दो साल का कोर्स है और छः महीने का एक सेमेस्टर होता है। तो इसके लिए आप लोग हमारे वेबसाइट पे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और या फिर आप मेरे मोबाइल पे फ़ोन करके बातें कर सकते हैं। धन्यवाद, फिर मिलेंगे। नमस्ते।
थियोलॉजी स्कूलों की स्थापना यीशु मसीह के साफ सुसमाचार को प्रचार करने वाले लोगों को तैयार करने के लिए की गई। उन्हें बाइबल के सत्य सिखाने और परमेश्वर पर अटूट विश्वास बनाने के लिए डिजाइन किया गया था। मगर जैसे समय बीतता गया, थियोलॉजिकल संस्थाओं ने मनुष्य के विचारों को परमेश्वर के वचन के ऊपर रखा। अब समय है कठोर और सिद्धांतों पर आधारित थियोलॉजिकल पाठ्यक्रम के परे देखकर बाइबल के सच्चे अध्ययन की ओर लौटे, जो हमारे मन में विश्वास उभार कर हमारी आत्माओं को दृढ़ कर सकता है। गहरे व्याख्यान, दिलचस्प छात्र संचालित प्रोजेक्ट्स और छात्रों और अध्यापकों के साथ मन की संगति के द्वारा गुड न्यूज थियोलॉजी स्कूल वास्तविक, लचीला और किफायती वचन का सुव्यवस्थित अध्ययन प्रदान करता है। गुड न्यूज थियोलॉजी स्कूल एक ऐसी जगह है जहां भविष्य के सुसमाचार के प्रचारक पाप और निराशा में अटके हुए लोगों को यीशु मसीह की ज्योति का प्रचार करना सीखते हैं। आज ही रजिस्टर करें और जहां कहीं भी क्यों ना हो मसीह के मिशनरी बने।